हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप लोग? सो आज हम लोग Lenz Law के ऊपर एपिसोड नंबर 2 लेके आ गए electromagnetic induction के अंदर, जिसमें हम लोग Lenz Law को पढ़ने वाले हैं डिटेल में और इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस करने वाले हैं। Lenz Law को हम आपको बहुत अलग तरीके से समझाएँगे, आपको इसको दो तरीके से सोचना है और फराडेज लॉ आपका पढ़ा होना चाहिए। अगर आपका फराडेज लॉ पढ़ा हुआ नहीं है, यानी कि अगर एपिसोड नंबर 1 देखा हुआ नहीं है, तो आपको Lenz Law बिल्कुल समझ में नहीं आएगा कि आखिर चल क्या रहा है। तो आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं और समझते हैं Lenz Law को डिटेल में। इसका स्टेटमेंट से पहले Lenz Law को समझना जरूरी है। तो पहले एक बात देखना कि जो तुम पीछे पढ़ रही थी ना, उसी का यहाँ पर सारा तुमको रिजल्ट दिखेगा, मतलब जो तुम पिछले क्लास में पढ़ी हो उसी का रिजल्ट। पहला डा-, पहला यहाँ पर डाउट ये था ना यार कि जो वो कह रहा था कि एक करंट आ जाएगा अगर मैग्नेट रहेगा कहीं पर, तो, तो उस मैग्नेट से करंट कैसे आएगा। तो उसके लिए पहला पॉइंट क्या है कि मतलब डायरेक्शन क्या होगा ना करंट का। डायरेक्शन किसका हमको जानना है, इंड्यूस्ड करंट का, है ना। इंड्यूस्ड करंट का, या फिर ऐसा बोलो, इसको दो तरीके से बोल सकते हैं, इंड्यूस्ड करंट बोलो या फिर बोलो इंड्यूस्ड ईएमएफ, दोनों का सेम मतलब होगा। इंड्यूस्ड करंट बोलो, क्योंकि देखो अगर हमको बैटरी पता चल गया कैसे लगाना है तो हमको ये पता चल गया एग्जैक्टली। तो ये पहला डाउट है कि जो वो बोल रहा था कि फराडे की लूप में करंट आएगा तो उसका डायरेक्शन किधर होगा, यानी कि बैटरी किधर लगेगा, ये पहला पॉइंट डाउट था। दूसरा डाउट था कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी वॉयलेट हो रहा है। उसका ये कहना था कि कहीं पर मैग्नेट है, उस मैग्नेट के अगल बगल अगर कॉइल घुमा देते हैं तो उस मैग्ने-, मैग्नेट की वजह से कॉइल में यानी कि वायर में अचानक से करंट आ जाएगा। तो करंट आ गया तो, तो ऐसा लग रहा है कि वहाँ पर एनर्जी क्रिएट हो गया, मतलब कोई चीज़ से दूसरी चीज़ पैदा हो गया, जो कि हो नहीं सकता है। अच्छा, इसके ऊपर ना Lenz Law में एग्जाम में क्या आता है, तुमको एक फिगर दे देगा बढ़िया और बोलेगा कि, अ, इस फिगर में बताइए कि इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन किधर होगा। तुमको खुद लेंस बन के वहाँ पर डायरेक्शन बताना पड़ेगा इंड्यूस्ड करंट का कि कौन सा डायरेक्शन होगा, ठीक है। और उसके लिए वो रूल्स आना चाहिए कुछ कुछ, और थोड़ा सा पिछला चैप्टर का समझ, पिछला चैप्टर का समझ नहीं, मैग्नेटिक फ्लक्स ये सब क्लियर होना चाहिए, तभी वो तो क्लियर है ही, है ना। इसलिए वो सब बताया गया मैग्नेटिक फ्लक्स और ये सब। और एक प्रोसीजर बताया गया था, स्टार्टिंग से बताया गया ये कि जैसे अगर मान लो कि कहीं पर करंट है तो उस करंट की वजह से, अगर उस करंट की वजह से अगल बगल मैग्नेटिक, मतलब जो मैग्नेट है उस मैग्नेट की वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स में चेंज आता है, तो उस चेंज की वजह से इंड्यूस करंट आता है, वही बताया गया ना, वही चीज़ देखो यहाँ पर। तो दूसरा पॉइंट क्या है कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी सेटिस्फाई है कि नहीं, conservation of energy, conservation of energy satisfy हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये दूसरा पॉइंट है। तो ये दोनों बात को कौन जवाब देगा, ये दोनों बात का जवाब देगा लेंस, ये दोनों बात का जवाब लेंस देगा, ठीक है। तो हम लोग अब स्टार्ट करते हैं Lenz Law। Lenz Law, हम्म, तो अभी Lenz Law को पहले तुमको हम एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है। तुमको ये दो दिमाग में हमेशा रहना चाहिए, ये दो चीज़ एक्सप्लेन होगा कि आखिर जो इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन किधर है और कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं। लेंज आकर के सबसे पहले साइंटिस्ट लोग के सामने क्या बोला, वो ये बोला कि देखिए भाई, फराडेज लॉ जो है उसी के कारण बल्कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी सेटिस्फाई हो रहा है। मतलब उसका ये कहना था कि जैसे मैग्नेट है तो उस मैग्नेट की वजह से उस लूप में करंट पैदा हो रहा है, तो वो बहुत जरूरी है। उसका ये कहना था अगर नहीं पैदा होता है तब फिजिक्स का नियम वॉयलेट हो जाएगा, यानी कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी सेटिस्फाई नहीं हो पाएगा। उल्टा बात कह रहा था वो, बाकी सब लोग बोल रहे थे ये तो वॉयलेट हो रहा है, लेकिन उसका कहना है कि नहीं नहीं वॉयलेट नहीं हो रहा है। तो बता रहे हैं अभी वही, ठीक है। तो यहाँ पर तुमको पहले ना Lenz Law हम समझाते हैं, डेमोन्स्ट्रेट करते हैं उसको। और डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए कहाँ से स्टार्ट करना पड़ेगा इसको, देखो इसको समझने का दो तरीका है, Lenz Law को समझने का दो तरीका है। पहले तुमको हम बताते हैं कि अगर जैसे मान लो कि तुम कभी भी रिलेशनशिप में आती हो बाय the way, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, उसमें ए, बता रहे हैं हम क्या, हम बताते हैं क्या होता है। उसमें क्या होता है कि जैसे मान लो कि तुम बाबू उधर से, मान लो कि जो लड़का है, ठीक है, वो तुमको हर समय मैसेज करता है कि और कैसी हो, क्या कर रही हो, this that, जो भी मैसेज करता है, ठीक है, बहुत ज़्यादा मैसेज करता है, बेरोजगार है एकदम, नल्ला बेरोजगार, बहुत मैसेज करता है। तो तुम क्या सोचोगी, यार एकदम ही बेरोजगार है लगता है, कोई कुछ करने को है ही नहीं इसके पास। तो तुम क्या करोगे, उसको इग्नोर करना शुरू करोगे या उतना जवाब नहीं दोगे, जैसे एकदम चिपकू है एकदम, हर समय मैसेज करके दिमाग चाटते रहता है, ये होता है। तो तुम उस समय इरिटेट हो जाओगी। उसके बाद क्या होगा कि वो अब अपना काम में बिजी हो जाएगा, तुम्हारे पे उतना मैसेज वैसेज का जवाब नहीं देगा। तो तुम सोचोगे अरे हमको भूल गया क्या, अरे हम भी है, कोई लगता है कहीं और बिजी है। तुम मतलब उसको परेशान करोगी कि नहीं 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 तुम कहाँ चले गए, बात करो अब मेरे से। तो ये दो चीज़ उसमें होता है, मतलब अगर लड़का दूर जा रहा है तो दूर जाने का भी गम है, पास आ रहा है तो पास आने का भी गम है। वही Lenz Law है बस। अगर देखना अभी वही चीज़ तुमको दिखेगा, दूर जा रहा है तो पास बुलाना पड़ेगा और पास आ रहा है तो दूर भगाना पड़ेगा। रिपीट करते हैं हम, अगर कोई चीज़ दूर जा रहा है, कोई चीज़ दूर जा रहा है, समझ रही हो किसके बारे में हम बात कर रहे हैं, अगर दूर जा रहा है तो पास बुलाना है और पास आ रहा है तो दूर भगाना है। That is Lenz law. अच्छा, Lenz Law को समझने का दूसरा एक और चीज़ है कि अभी दूसरा वो हम बताएंगे, वो पढ़ाते पढ़ाते हम समझ, सब समझ में आएगा। चलो तो हम लोग पहले देखते हैं कि अभी जो बात हम बोले ना वो वाला समझाते हैं तुमको, डेमोन्स्ट्रेट करते हैं पहले Lenz Law को हम। डेमोन्स्ट्रेट करने का मतलब है कि समझाते हैं भाई आखिर ये काम कैसे कर रहा है। और ये देखना, ये फराडेज लॉ को ही दोबारा हम उठा रहे हैं यहाँ पर। फराडेज लॉ में क्या था कि जैसे मेरे पास एक मैग्नेट है, ठीक है, हम्म, हम्म, चलो मैग्नेट नहीं, लूप बनाते हैं यहाँ पर, हम्म, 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 ये लूप है, ठीक है। और ये लूप किस टाइप का है थोड़ा इमेजिन करना पड़ेगा। किधर है लूप, इस, इधर वाला पार्ट कहाँ जा रहा है, अंदर की तरफ, और वो वाला पार्ट है बाहर की तरफ, यानी कि ये लूप है ऐसे करके, ठीक है। This is the loop. और इसको हम कैसे रखे हैं, इसको ऐसे रखे हैं हम, ठीक है। तो अभी यहाँ पर क्या कोई बैटरी है इस लूप में? नहीं, सब तरफ से बंद है, ये वायर है, ये सब तरफ से बंद है। अभी हम यहाँ पर क्या करते हैं कि मैग्नेट लेके आते हैं, ठीक है। यहाँ पर मान लो एक मैग्नेट है, This is a magnet, ठीक है। और इस मैग्नेट का मान लो कि ये वाला जो एंड है वो नॉर्थ पोल है और ये वाला एंड साउथ पोल है। अभी बताओ कि इससे मैग्नेटिक फील्ड लाइन नॉर्थ से निकलेगा और कहाँ जाएगा? साउथ में। मान लो और मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकाल देते हैं। तो अभी ना हम तुमको ऐसे अब बना के नहीं दिखाएँगे, तुमको हम सिर्फ क्या दिखाएँगे, तुम समझ जाना, हम बस ऐसे दिखाएँगे, समझ जाओगे ना कि हाँ मैग्नेटिक फील्ड लाइन निकल रहा है। अच्छा, कुछ मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसे भी निकला होगा, लेकिन क्या इस तक एक भी पहुंच पा रहा है? नहीं पहुंच पा रहा है। तो अगर इस तक हमको पहुंचाना है तो उसको थोड़ा पास लेके आना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी दूसरा पॉइंट में देखो हम वही कर रहे हैं, इसको थोड़ा पास लेके आते हैं। तो पास लेके आएंगे, पास लेके आएंगे तो उससे कुछ मैग्नेटिक फील्ड लाइन पास करेगा ना, ठीक है, बहुत नीचे हो गया। पास जब लेके आएंगे तो कुछ मैग्नेटिक फील्ड लाइन इससे पास करेगा। चलो यहाँ बना रहे हैं हम। <clears throat> दूसरा पॉइंट में उसको पास लेके आए, तो पास लेके, अच्छा उससे पास करने से क्या होगा, कैसा पास करना चाहिए पहले तो बताओ। ये इससे मैग्नेटिक फील्ड लाइन ये वाला लूप से कैसा पास करना चाहिए? परपेंडिकुलर, क्योंकि परपेंडिकुलर फील्ड उसमें क्या बनाएगा? फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स बनाएगा परपेंडिकुलर फील्ड लाइंस। तो यहाँ पर देखो हम इसको ऐसे पास लेके आ गए, ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल। अब इससे कुछ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस ऐसे पास करेगा, मान लो कि ये परपेंडिकुलर जा रहा है, ठीक है। तो अभी इसमें फ्लक्स इनिशियली कितना था, इसमें फ्लक्स शुरुआत में कितना था? जीरो वेबर, जीरो वेबर, क्योंकि इससे एक भी फील्ड पास नहीं कर रहा था। अब तो कुछ फील्ड लाइंस पास कर रहा है, मान लो परपेंडिकुलर जा रहा है, तो अभी इसमें फ्लक्स हम मान लेते हैं टू वेबर मान लेते हैं फ्लक्स, है ना, मैग्नेटिक फ्लक्स अभी टू वेबर हो गया। अब देखो यार यहाँ तो लग रहा है कि फ्लक्स जीरो था, अभी बढ़ गया। अच्छा वो यही चीज, अच्छा ये फ्लक्स चेंज हो रहा है कि नहीं बताओ, जीरो से कितना हो गया? टू, जीरो से टू हो गया, तो इसमें करंट पैदा हो जाएगा। यही समझा रहे थे ना पिछले क्लास में। अच्छा पिछले क्लास में यही समझा रहे थे कि लूप गिर गया, उल्टा सोच लो मैग्नेट आ गया, तुम लोग को बताया थी चीज दोनों हो सकता है। मैग्नेट को हम ले आए, तो मैग्नेट को ले आए और यहां पर क्या पैदा हो जाएगा? करंट। लेकिन किधर करंट पैदा होगा ये नहीं मालूम चल रहा था। अच्छा एक चीज समझो यार, इसको लेके यहां रुक जाना है क्या? इसको ऐसे घुसा यहां लेके आना, रुक जाना है नहीं, ऐसे ऐसे करते रहना है, तब यहाँ करंट ऐसे ऐसे आते रहेगा। जितना तेज ऐसे करोगे उतना तेजी से यहाँ पर करंट आता जाएगा। वही चीज़ समझाया गया था, ठीक है। इंक पूरा लग गया। हाँ देखो, तो यहाँ पर ध्यान से देखना, यहाँ करंट कैसे आएगा, है ना, हम बताने जा रहे हैं वो। देखो यहाँ नॉर्थ पोल है ना, तो हमको यहाँ पर नॉर्थ पोल चाहिए। यहाँ नॉर्थ पोल है तो हमको यहाँ पर नॉर्थ पोल चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि अगर यहाँ नॉर्थ है और यहाँ नॉर्थ है तो रिपल्शन होगा, और ये मैग्नेट जहाँ था वापस वहीं चल जाएगा। बोले ना कि पास आ रहा है, हाँ, पास आ रहा है तो पास आने का गम है, तो दूर भगाना पड़ेगा। तो दूर भगाने के लिए कौन सा पोल चाहिए, क्यों चाहिए बता रहे हैं। अच्छा ये नॉर्थ पोल यहाँ कैसे आएगा, अपने आप आ जाएगा। तुम लोग एक चीज़ पढ़ी हो यार, current carrying loop creates magnetic dipole. ये तुम लोग को पढ़ाए थे कि अगर कोई लूप है उसमें करंट बह रहा है तो उसमें हम लोग right hand thumb rule use करके ये बता सकते हैं कि उस करंट का डायरेक्शन किधर होगा। जैसे देखो ना, यहाँ पर अभी करंट फ्लो कर रहा है ना, करंट तो है इसमें कंफर्म है, तो अभी हम बता दे रहे हैं तुमको करंट किधर होगा। देखो ये देखो नॉर्थ पोल बना है। अच्छा तुम लोग को तुम लोग को एक ट्रिक हम बताए थे कि जहां पर नॉर्थ पोल बनता है वहां पर आ, कैसा करंट चाहिए होता है, क्लॉक या एंटी क्लॉक, बताया वो बहुत बार ये एंटी क्लॉकवाइज।
ये बताया क्लास में बहुत बार। और अगर साउथ पोल बाबू तो तुम समझ गए करंट कैसा होगा? यहाँ पर करंट कैसा होगा? एंटी क्लॉकवाइज। उसका कारण अभी बताएगा कौन, लेंस बताएगा करंट ऐसा क्यों होगा। और ये कौन सा करंट है? कौन सा करंट है? इंड्यूस्ड करंट। देखो इसको हम I dash से डिनोट कर रहे हैं, I dash दिखा रहे हैं ना, इंड्यूस्ड करंट। अब देखो वो करंट बता दिया किधर होगा, तो तुम ये बताओ यार बैटरी किधर होगा इसमें बताओ, बैटरी किधर होगा बताओ। अगर करंट ऐसे है तो बैटरी कैसे होगा बताओ। ये बैटरी का बड़ा वाला और ये छोटा, और ये कौन सा बैटरी होगा? कौन सा बैटरी होगा? Induced, induced battery, induced EMF जिसको कहते हैं। और ये कौन सा करंट होगा? Induced current. अब तुम ये सोचो कि यहाँ नॉर्थ क्यों आया, देखो बता रहे हैं। जैसे ये मैग्नेट पास आया, पास आया तो उसमें फ्लक्स जनरेट किया, जो कि, और इसमें फ्लक्स जनरेट हुआ जिससे कि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी वॉयलेट हो गया। एनर्जी क्या मतलब कि यहाँ पर फ्लक्स बन गया, एनर्जी क्रिएट हो गया मैग्नेट को जब पास लेके। अच्छा मैग्नेट को किस तरफ लेके गए हैं बताओ हम? इस तरफ लेके आए हैं ना, we speed से उसको उस तरफ। ये वी दिखाने का मतलब समझती हो ना कि we speed से उस तरफ लेके आए। हम्म, we speed से हम लोग उस तरफ उसको लेके आए, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पर नॉर्थ पोल जनरेट कर दिया, लेके आए तब। लेकिन ऐसा तो होना नहीं चाहिए ना, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी यहाँ वॉयलेट हो रहा है। यहाँ पर आखिर कोई चीज़ मतलब कि पास आता है तो यहाँ पर इसमें एनर्जी क्रिएट कर दे रहा है। एनर्जी कैसे क्रिएट कर रहा है? पहले इसमें फ्लक्स जीरो था, अभी इसमें फ्लक्स टू वेबर आ गया, जो कि होना नहीं चाहिए बाबू। इसमें हमेशा कितना रहना चाहिए? जीरो वेबर है तो जीरो ही वेबर होना चाहिए। अच्छा, तो यानी यहाँ एनर्जी क्रिएट हो रहा है, तो अगर उस एनर्जी को वापस जितना है उतना ही करना है तो उस मैग्नेट को अपना पोजीशन पे वापस पहुंचाना पड़ेगा, और वापस पहुंचाने के लिए इस मैग्नेट को और पास लेके आना पड़ेगा या दूर भगाना पड़ेगा? दूर भगाना पड़ेगा। दूर जाएगा तब ना फील्ड को फिर जीरो कर देगा, तो फ्लक्स जीरो हो जाएगा। तो दूर भगाना है तो यहां पर नॉर्थ पोल चाहिए, ठीक है। तो यहां पर देखो अब तो यानी कि लेंस क्या बताया ना कि देखिए भाई यहां पर करंट इसीलिए नहीं आता है कि मैग्नेट आ गया, करंट आने का एक कारण है। क्या कारण है? कि उसको यहां पर नॉर्थ पोल पैदा करना है, नॉर्थ पोल पैदा करके वापस उसको रिपल करके भेजना है, समझी? जैसे हम लोग ये पढ़ रहे थे, वो क्या फराडे क्या बता रहा था कि यार यहां करंट आएगा, करंट आएगा, बैटरी आएगा, लेकिन वो ये नहीं समझ रहा था क्यों आएगा। तो लेंस उसी बात को एक्सप्लेन किया कि क्योंकि यहां पर नॉर्थ पोल चाहिए, देखो ये करंट आया तो तब ना यहां पर नॉर्थ बना, समझिए। ये चीज तुम लोग पढ़ी हो पहले में कि अगर कहीं पर करंट लूप में, अगर करंट लूप है कहीं पर करंट बह रहा है तो करंट बहता हुआ करंट की वजह से क्या बनता है? मैग्नेटिक फील्ड। ये ऑर्स्टेड बताया था। और वो मैग्नेटिक फील्ड का नॉर्थ पोल और साउथ पोल हम लोग ये जो रूल एक बताए थे तुम लोग को, राइट हैंड थंब रूल, उससे दिखाते थे कि करंट का दिशा में चार उंगली घुमाओ, देख लो घुमा के, चार उंगली करंट की दिशा में, तो अंगूठा ऐसे जा रहा है, तो जिधर अंगूठा जा रहा है उस तरफ कौन सा पोल होगा? North pole. देखो ऐसे हम कर रहे हैं बाबू, क्योंकि ये लूप ऐसे है तो ऐसे कर्ल करना ऐसे गया। अब तुमको हम Lenz Law एक लाइन में बताते हैं एक बार, है ना। इंड्यूस्ड करंट, ये इंड्यूस्ड करंट है और ये इंड्यूस्ड ईएमएफ है। इंड्यूस्ड करंट और इंड्यूस्ड ईएमएफ तो बहाना है, असली मकसद तो नॉर्थ पोल या फिर साउथ पोल डेवलप करके मैग्नेट को, को दूर भगा के कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी सेटिस्फाई करवाना है। यही Lenz Law है, ठीक है। अभी हम इसको थोड़ा लिखते हैं ना बढ़िया से। ये देखो, ये तो पहला हुआ यार। ये अभी हम लोग तुमको ना एक फेज बताएं। एक फेज कहने का मतलब कि जब ये मैग्नेट दूर में था तो इसको पास लेके आए, पास लेके आए तो उसको दूर भगाना चाह रहा था वो, तो यहाँ नॉर्थ डेवलप कर दिए। अब तुम ये सोचो कि स्टार्टिंग से ही वो पास में रहेगा, स्टार्टिंग से ही पास में रहेगा और दूर जाएगा। तो दूर जाएगा तो उसको कहाँ बुलाओगी तुम? पास बुलाओगी। तो उसके लिए उल्टा पोलैरिटी डेवलप करोगी तो उसमें करंट उल्टा बनाना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो इसको भी लिखा एक बार, फिर हम तुमको इसको थ्योरी थ्योरी लिखवाते हैं फिर इसका हम, ठीक है। तुमको तीसरा वाला पॉइंट देखना है तो तीसरा वाला पॉइंट यही नहीं हो जाएगा, बताओ। तीसरा वाला पॉइंट यही नहीं हो जाएगा। तीसरा ये कैसा होगा? पहले देखो ये पहले ये यार यहीं पर था स्टेबल, ठीक है। अब इसको हम लोग पहले देखो ये पहले पास आ रहा था, तो अब इसको हम क्या कर दिए, दूर कर दिए। तो दूर करने के बाद कुछ ऐसा ही सिनेरियो दिखेगा, वापस से फ्लक्स कितना हो जाएगा, जीरो वेबर, ठीक है। तो अच्छा तो अच्छा यार ये बताओ, तो अगर तुमको ये निकालना है, ईएमएफ निकालना है, तो ईएमएफ का मतलब क्या होता है? मतलब इंड्यूस्ड ईएमएफ का फॉर्मूला बताएंगे थे ना हम, delta phi by delta T. तो कितना आएगा बताओ, जीरो आएगा। बोलो कि जीरो कैसे आएगा? क्योंकि यहाँ पर इनिशियली फाइनल माइनस इनिशियल करते हैं ना इसको, तो बाई डेल्टा टी। तो मान लो कि ये इनिशियल है, नहीं इनिशियल ये नहीं है यार, इनिशियली तो जीरो वेबर था फ्लक्स, और फाइनली भी कितना हो गया, zero weber. Initially zero weber, initially मतलब फर्स्ट पॉइंट, फर्स्ट पॉइंट जो लिखे थे उसमें जीरो वेबर था, और सेकंड पॉइंट तो बीच में हुआ वैसा, अभी तो बीच में हुआ है ना ये, ये लास्ट पॉइंट है, तो इसको फाइनल मानोगी ना, फर्स्ट पॉइंट को इनिशियल मानोगी जिसमें जीरो वेबर था, और लास्ट में फिर जीरो हो गया। तो तुम अगर इसका चेंज निकालोगे तो zero minus zero by delta T, तो कितना आएगा, जीरो। और यूनिट क्या होगा इसका, वोल्ट। यानी कि फिर से इसमें कोई बैटरी नजर आएगा लास्ट में, नहीं नजर आएगा। तो अगर तुमको फिर से यहां बैटरी फील करना है, फिर से यहां बैटरी फील करना है, तो क्या करना पड़ेगा, फिर से इसको ऐसे लेके जाओ और ये अपने आप दूर आ जाएगा। अच्छा, कोई कोई ऐसा ऐसा भी मतलब कि लिखा रहता है कोई कोई बुक में कि हम लोग गए, मैग्नेट को ऐसे हल्का सा हिलाए और मैग्नेट जाके यहाँ रुक गया। फिर जब हम लोग गए चाय वाय पी के आए तो देखते हैं मैग्नेट जहाँ था वापस वहीं आ गया। क्यों ऐसा हुआ? क्योंकि यहाँ पर एनर्जी क्रिएट हो रहा था। तो ये लूप जो है अपने में करंट पैदा किया। क्यों पैदा किया? ताकि उसको दूर भगा सके, दूर भगा के जहां था वहीं उसको पहुंचा दे, ठीक है। तो पास आ रहा है तो दूर भगाना है, और जब दूर जाएगा तो <laughs> चलो तो हम लोग देखते हैं पहला पॉइंट। अब देखते हैं इसका दूसरा डेमोन्स्ट्रेशन। ये पहला डेमोन्स्ट्रेशन था, अब इसको तुमको ऐसे सेकंड लिख लेना यहाँ पर, वो उसको पहला डेमोन्स्ट्रेशन कर लेना। <laughs> वो पहला डेमोन्स्ट्रेशन, अच्छा उसका थ्योरी पहले लिख लेते हैं यार, ये जो अभी डेमोन्स्ट्रेट किया ना तुमको, उसका थ्योरी पहले हम यहाँ लिख देते हैं, फिर वो वाला लिखवाएंगे। <clears throat> तो यानी कि लास्टली जो वोल्टेज है वो जीरो ही होगा। अगर लगातार आपको करंट चाहिए ही चाहिए तो उसको ऐसे ऐसे लाते जाइए, करंट आते जाएगा। तो तुम यहाँ पर इसका जो फर्स्ट पॉइंट था, मतलब इसमें पहला पॉइंट क्या लिखोगे, ये पहला डेमोन्स्ट्रेशन जो अभी तुमको पढ़ाए उसमें पहला पॉइंट ये लिखोगी कि <clears throat> if a magnet, if a magnet is brought, if a magnet is brought near a coil, then due to, then due to relative motion, relative motion समझती हो? रिलेटिव मोशन मतलब तुम याद करो कॉइल को रोके हुए हैं और मैग्नेट को अंदर लेके आ रहे हैं, ये नहीं कि कॉइल को ऐसे लेके जा रही है मैग्नेट को ऐसे, फिर हंसी खेल चल रहा है यहाँ पर। If magnet is brought near a coil then due to relative motion between किसके बीच में, बिटवीन कॉइल एंड मैग्नेट, किसमें करंट इंड्यूस होगा?
हाँ, करंट नहीं, नहीं, पहले करंट इंड्यूस नहीं होगा, स्टेप बाय स्टेप जाना है, पहले बैटरी पैदा होगा। Exactly. Second point, an EMF is induced, an EMF is induced in the coil in such a direction, in such a direction, in such a direction that it opposes, it opposes any change, opposes any change. ये बड़ा गजब चीज है यार, it opposes any change मतलब कि जो बैटरी आएगा वो ऐसा डेवलप होगा कि जो मैग्नेट अगर पास आ रहा है तो उसको दूर भगाएगा, अगर दूर जा रहा है तो पास बुलाएगा। मतलब इस बैटरी का काम होता है अपोज करना। अपोज करना मतलब जो भी चेंज हो रहा है, जैसे हम लोग चेंज क्या किया यहाँ पर पास लेके आए तो उसको अपोज करने के लिए क्या करेगा, दूर भगाएगा। अगर हम लोग दूर लेके जाएँगे तो उसको पास बुलाएगा। अच्छा, कभी-कभी बहुत लोग बोलता है ना कि ये जैसे इंड्यूस्ड ईएमएफ का डायरेक्शन हम बता दिए तुमको कि किस तरफ होगा, वो थोड़ा-थोड़ा समझा दिए तुमको कैसे होगा, लेकिन बहुत जगह बुक में ऐसे लिखा रहता है कि इंड्यूस्ड ईएमएफ का खुद का कोई डायरेक्शन नहीं है। खुद का डायरेक्शन समझती हो? खुद का मतलब ये अपना मन मर्जी का मालिक नहीं है। जैसे अगर ये चाहे तो यहाँ पर बैटरी को उल्टा रख सकता है, इस केस में उल्टा रखेगा तो क्या होगा, यहाँ पर नॉर्थ साउथ पोल आ जाएगा, साउथ पोल आ जाएगा तो ये मैग्नेट अंदर घुस जाएगा। तो क्या उसका खुद का मर्जी है? खुद का मर्जी नहीं है, ये तो बस जो नेचर का लॉ है, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी, कि energy can neither be created not be destroyed, it can only be transformed from one form to another form. तो एनर्जी यहाँ पर नाइदर बी क्रिएटेड, तो क्या यहाँ पर क्रिएट हुआ? क्रिएट तब होता है जब ये टू वेबर का टू वेबर रह जाता, लेकिन ये तो लास्टली जीरो हो जा रहा है, तो एनर्जी जो है वो कंजर्व रह रहा है। तो कंजर्व करने के लिए है फराडेज लॉ। अगर फराडेज लॉ नहीं होता तब तो भाई साहब वॉयलेट हो जाता, लेकिन फराडेज लॉ को प्रॉपरली एक्सप्लेन कौन किया? लेंज। अच्छा, वो Lenz Law, देखो जब भी हम लोग कहीं पर लॉ बोलते हैं ना तो उसका कोई फॉर्मूला होता है। जैसे तुम फराडेज लॉ पढ़ी हो, फराडेज एक्सपेरिमेंट नहीं पढ़ी, क्योंकि फराडेज लॉ का एक फॉर्मूला था। क्या फॉर्मूला था बताओ? क्या फॉर्मूला था बताओ? अभी लिखे भी थे हम यहाँ पर, चलो हम यहाँ पर फिर से लिख देते हैं, अभी लिखे भी थे हम, E is equals to D phi by D T. ये बैटरी का वोल्टेज कितना होगा वो बता रहा था।
ये इंस्टेंटेनियस है।
हाँ, ये इंस्टेंटेनियस ईएमएफ है। एवरेज का भी यहाँ पर लिखे थे delta phi by delta T, ये इंस्टेंटेनियस ईएमएफ है, ठीक है। मतलब देख के आई हो वीडियो, है ना, पता चल रहा है देख के आई वीडियो पूरा। <laughs> तो यहाँ पर यहाँ तक लिख लो इसको, ये हुआ तो फिर यहाँ पर इसमें लिखोगी नेक्स्ट पॉइंट, इधर लिखते चलो तीसरा पॉइंट, ये तो तुम्हारा ओवरऑल बात हो गया। तीसरा पॉइंट में ये लिखोगी, तीसरा पॉइंट उसका लिखोगी यही वाले फर्स्ट डेमोन्स्ट्रेशन के अंदर तीसरा point, the, the magnet, the magnet is, the magnet is Dragged away, magnet is dragged away. Magnet को हम लोग कहाँ ड्रैग करेंगे? वापस उसका लोकेशन पे जहाँ पर था। The magnet is dragged away by developing, by developing a north pole. North pole किसमें नॉर्थ पोल डेवलप किए? इन the wire या फिर कॉइल।
coil
और नॉर्थ पोल डेवलप करने का तरीका क्या है, यहाँ पर हम रूल लिख देते हैं। कौन सा रूल से नॉर्थ पोल डेवलप कर रहे हैं?
Right hand
Right hand thumb rule. Right hand thumb rule क्या बोलता है कि जैसे अगर मान लीजिए आपका ये लूप है, है ना, तो लूप में अगर मान लीजिए करंट फ्लो कर रहा है, करंट ऐसे फ्लो कर रहा है, तो करंट के दिशा में ये तुम्हारा उंगली और ये चार, ये थंब और ये चार उंगली, ठीक है, तो चार उंगली की दिशा में करंट की दिशा में यानी कि कर्ल करना है, तो अंगूठा किसका डायरेक्शन बताएगा? नॉर्थ पोल का। जिस तरफ भी अंगूठा जाए उस तरफ नॉर्थ पोल होगा। तो देखो ये करंट ऐसे है, करंट ऐसे है, तो इसको ऐसे कर्ल करना है, तो ये अंगूठा ऐसे जा रहा है, तो जिस तरफ अंगूठा जाए उस तरफ नॉर्थ पोल, और जिस तरफ नहीं जाए उस तरफ क्या होगा? साउथ पोल। यानी कि इस तरफ क्या होगा? South pole. बहुत लोग ना ये चीज़ कभी जिंदगी जीवन में नहीं समझ पाता, इसलिए ये वाला हम लेके चलते हैं। देखो यहाँ पर देखना ध्यान से, ये ऐसे है ना ये वाला लूप, ठीक है। तो बहुत लोग सोचते हैं सर ये साउथ पोल यहाँ कैसे हो जाएगा, उधर होगा। अगर बकलोल, नॉर्थ पोल इधर है, यहाँ नॉर्थ पोल है, तो इधर से देखने पे साउथ दिखाई देगा। वैसे तुम देखी भी हो यार कि मिरर से ऐसे किसी को देख रही हो तो मिरर के उस पर जाके उसी को देखोगे तो उल्टा दिखेगा। वही चीज़ है कि यहाँ से देखोगी तो नॉर्थ, इधर से देखोगी तो साउथ, यानी इधर नॉर्थ पोल इधर साउथ पोल, ठीक है। यहाँ पर देखो करंट कैसे था, यहाँ पर देखो करंट ऐसे है ना, तो यानी कि ऐसे कर्ल करेंगे, देखो अंगूठा उधर जा रहा है,
सर
सर थंब जिस तरफ रहेगा उस तरफ नॉर्थ।
हाँ उधर नॉर्थ होगा, तो इधर थम जा रहा है इस तरफ, तो नॉर्थ इधर बनाए, और इस तरफ नहीं जा रहा है, कैसे?
हाँ ऐसे तब ऐसे
नहीं, चार उंगली के, चार उंगली को करंट के दिशा में कर्ल करोगी, कैसे?
ऐसे
ऐसे, हाँ ऐसे भी कर लो, लो ऐसे कर लो, कैसे?
ऐसे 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 रखिए जैसे हम
ऐसे, ऐसे क्यों रखोगी? करंट ऐसे है तो करंट जैसे रहेगा वैसे रखना, ऐसे काहे रखोगी? अगर ऐसे रखोगी तब इधर आ जाएगा नॉर्थ पोल, लेकिन करंट तो यहाँ पर ऐसे उल्टा है ना, तो ऐसे रखोगी, तो ऐसे रखोगी तो अंगूठा उधर जा रहा है, तो यानी कि नॉर्थ पोल आएगा यहाँ पर, और इस तरफ क्या आएगा? साउथ पोल। समझी कि नहीं समझी? इसको एक सिंपल तरीका भी हम बताएँ अभी जस्ट याद करने का। अगर भैया करंट एंटी क्लॉक हो तो नॉर्थ पोल, अगर करंट क्लॉक हो तो साउथ, बस खत्म बात। क्लॉक में साउथ, चल ठीक। अब हम लोग इसका दूसरा डेमोन्स्ट्रेशन देखेंगे। दूसरा डेमोन्स्ट्रेशन में क्या होगा, मैग्नेट दूर जाएगा तो उसको लूप क्या बोलेगा, अरे रे कहाँ जा रहा है, पास आओ पास आओ, तो पास बुलाएगा उसको ताकि कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी को सेटिस्फाई कर दे। मतलब अगर उसमें शुरुआत में दो वेबर रहेगा तो लास्ट में भी वो कितना रखना चाहेगा, दो वेबर। नहीं, अगर मतलब स्टार्टिंग में टू वेबर रहे, स्टार्टिंग से ही पास रहे तो लास्ट में भी पास ही बुलाएगा ना उसको, तो उसके लिए वहाँ पर उसको पोलैरिटी कैसा रखना पड़ेगा, उसके अपोजिट। चलो देखते हैं, अभी बना के देखते हैं तब से। देखो जो तुमको अभी हम डेमोन्स्ट्रेशन वन नंबर वन बता रहे हैं ना, वही चल रहा है ना।
हम्म
डेमोन्स्ट्रेट किया जो पहला वाला वही चल रहा है कि मतलब कि वो जो लूप था उसके पास आ रहा था मैग्नेट, तो मैग्नेट को वो दूर भगा दिया, तो वही चल रहा है अभी, ठीक है। सेकंड वाला पे आएँगे अभी, उसमें जस्ट उल्टा होगा। देखो इसमें स्टार्टिंग से देखो तो क्या हुआ था, पहला पॉइंट, पहला पॉइंट क्या हुआ कि इसमें इनिशियली फ्लक्स कितना था, शुरुआत में फ्लक्स कितना था, जीरो। फिर फ्लक्स कितना हो गया, फिर फ्लक्स टू वेबर हुआ था, मतलब जीरो से टू हुआ, तो बढ़ा फ्लक्स की घटा, बढ़ा, तो यानी कि फ्लक्स is increasing, ऐसे लिख सकते हैं। फ्लक्स देखो हम लोग कहते हैं फ्लक्स चेंज होना चाहिए, अब चेंज तो दो टाइप का होता है। फराडे क्या बोला था कि if the flux is changing, तो फ्लक्स चेंज होना चाहिए, तो चेंज यहां पर कैसा है, इंक्रीजिंग कि डिक्रीजिंग? इंक्रीजिंग है यहां पर, तो इंक्रीजिंग है, तो इस इंक्रीजिंग फ्लक्स की वजह से जो ईएमएफ आएगा वो इंक्रीजिंग होगा या डिक्रीजिंग?
इंक्रीजिंग।
ईएमएफ जो आएगा वो इंक्रीजिंग होगा कि डिक्रीजिंग, सोच के बताओ। अच्छा यार ये बताओ ये फ्लक्स इंक्रीज क्यों कर रहा है? क्योंकि मोशन हो रहा है, पहले मोशन हुआ। अच्छा इस मोशन में मैग्नेटिक फील्ड जो है वो इंक्रीज किया होगा या डिक्रीज किया होगा? मैग्नेटिक फील्ड बोलोगे किसका, देखो पहले लूप ऐसे था और मैग्नेट दूर में था, तो उसका मैग्नेटिक फील्ड कितना था लूप में, जब दूर में था मैग्नेट तब जीरो था, पास लेके आए तो magnetic field one tesla, two tesla, three tesla, four tesla, five tesla, six tesla, ten tesla, ऐसे हुआ होगा। मतलब मैग्नेट फ्लक्स बढ़ रहा है तो ऑब्वियसली मैग्नेटिक फ्लक्स भी बढ़ा होगा, मैग्नेटिक फील्ड भी बढ़ा होगा, समझ रही हो? तो यानी कि तुम ये कहोगे कि जो लूप था उसका मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रहा था घट रहा था? बढ़ रहा था, क्योंकि फ्लक्स इंक्रीज कर रहा है तो ऑब्वियसली मैग्नेटिक फील्ड क्या किया होगा, इंक्रीज। मतलब मैग्नेटिक फील्ड भी इंक्रीज। अच्छा ये मैग्नेटिक फील्ड किसका बात कर रही है, ये सारा किसके बारे में बात किया जा रहा है, सारा किसके बारे में बात किया जा रहा है, लूप के बारे, यानी कि जो वहां पर कॉइल था उसके बारे, कॉइल, लूप, वायर, ये सारा एक ही चीज है। तो यहां पर ठीक है मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज किया तो उसकी वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज किया। अच्छा तीसरा पॉइंट देखो, ये तो पहला, पहला पॉइंट तब तुम यानी कि इसको दोगी, और फिर ये दूसरा पॉइंट होगा। अब देखो तीसरा पॉइंट, अब यहां पर एक इंड्यूस्ड ईएमएफ आया था, यानी बैटरी पैदा हुआ था। वो बैटरी जो डेवलप हुआ था उसको इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग नहीं कह सकती हो पहले तो, उसको इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग मत बोलो। उसके बारे में तुम ये बताओ कि वो जो है वो इस फ्लक्स को डिक्रीज करने के लिए आया था या इंक्रीज करने के लिए?
इंक्रीज कर
इंक्रीज करने के लिए। इंक्रीज करने के लिए आता तब तो और घुसा देता मैग्नेट को अंदर।
इंक्रीज करने के लिए
वो जो ये बैटरी हम लोग बना रहे थे उसके कारण वो जो फ्लक्स था ये वाला, वो डिक्रीज हो रहा था या इंक्रीज हो रहा था?
सर डिक्रीज तब ना
याद करो यार, याद करो, हाँ वही कह रहे, याद करो यार, ये टू वेबर था, उसको वो डिक्रीज करके कितना कर दिया था, जीरो वेबर। तो यानी कि जो बैटरी आया था वो इस फ्लक्स को अपोज किया था, अपोज किया था या बोलो या फिर ऐसा करो डिक्रीज कर दिया था। अपोज कहने का मतलब तो दोनों चीज हो सकता है, ठीक है। तो यानी कि तुम क्या बोलोगे यहां पर कि जो बैटरी पैदा हुआ, जो इंड्यूस्ड ईएमएफ पैदा हुआ, वो इस केस में क्या किया, उसको डिक्रीज कर दिया है ना। तो ईएमएफ फिर क्या हो गया बाबू, इंड्यूस। तो तुमको ना हमेशा एक की कॉन्सेप्ट याद रखना है कि पहले कुछ भी या तो मैग्नेट, मैग्नेटिक फील्ड पहले चेंज करेगा, उस चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड को ऐसे फ्लक्स चेंज करेगा, और ईएमएफ कैसा होगा वो डिपेंड करता है कि ये इंक्रीजिंग है कि डिक्रीजिंग। अब ये इंक्रीजिंग है तो ईएमएफ इसको क्या कर-, करने की कोशिश करेगा, डिक्रीज करेगा फ्लक्स को। तो डिक्रीज करने के लिए उसके उल्टा दिशा में बनेगा, ठीक है। अच्छा चौथा चीज देखो, और यहां पर एक और क्या डेवलप होगा बताओ, इंड्यूस्ड करंट। और ये इंड्यूस्ड करंट कैसा होगा, मतलब कि इसको डिक्रीज करने की कोशिश या इंक्रीज करने की कोशिश, बताओ। है ये जो फ्लक्स है इसको ये इंड्यूस्ड करंट डिक्रीज करेगा या इंक्रीज करेगा? भाई साहब डिक्रीज करेगा। क्यों डिक्रीज करेगा बता रहे हैं वही चीज कि नॉर्थ पोल डेवलप करेगा। नॉर्थ पोल डेवलप करेगा तो रिपल करके भगाएगा ना। याद करो ना यार, ये कौन सा पोल डेवलप किया था? नॉर्थ पोल। नॉर्थ पोल क्यों? अच्छा नॉर्थ पोल डेवलप कौन किया था? Battery. North pole battery develop किया था नहीं, करंट की दिशा में ना कर्ल करके दिखा रही थी, देखिए नॉर्थ पोल बना। तो एक्चुअली में नॉर्थ पोल जो बनाया वो बैटरी बनाया, ये करंट बनाया। और क्यों बनाया? ताकि उसको रिपेल कर पाए। किसको रिपेल कर पाए? किसको रिपेल कर पाए? मैग्नेट को, यानी कि जो बार मैग्नेट था उसको। तो अब इसका उल्टा क्या होगा? अगर मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीजिंग हो तो ये डिक्रीजिंग होगा, तो ये डिक्रीजिंग होगा तो ईएमएफ ऐसा आएगा जो उसको इंक्रीज करेगा, और इंड्यूस करंट ऐसा आएगा जो उसको इंक्रीज करेगा, ताकि कंजर्व हो जाए एनर्जी। तो तुम इसको एक बार लिखो, ठीक है। उसके बाद हम लोग डेमोन्स्ट्रेशन नंबर टू में चलते हैं, तब और क्लियर हो जाएगा ये। इसको लिख लो एक बार, ये हम लोग डेमोन्स्ट्रेट वन के लिए बताएँ। हम्म, देखो demonstration number two, demonstration number two जिसमें पहला पॉइंट, यहां पर तुम्हारा ये लूप है और मैग्नेट अभी पास में है, ये नॉर्थ पोल और ये साउथ पोल, ठीक है। अभी देखो पहले ही से ही मैग्नेट पास में है। अब तुम क्या की, तुम ठहरी तूफानी आदमी, तुम क्या की कि इसको दूर ले गई मैग्नेट को। तो दूर ले गई मतलब इसको वेलोसिटी किधर दी हो इस बार? उल्टा, मतलब उससे दूर ले जा रही हो, मतलब इस बार वो दूर जा रहा है, इस बार वो दूर जा रहा है। तो लड़की क्या बोलेगी उसको बताओ? अरे दूर कहाँ जा रहा है, पास आओ। तो पास आने के लिए, अच्छा देखो पहले क्या यहाँ पर कोई करंट है क्या? शुरुआत में कोई करंट है? नहीं है। लेकिन जैसे जैसे मान लो कि अभी अभी देखो एक चीज तुमको हम बताते हैं, यहां पर अगर तुमसे हम पूछें तो इस वाले मैग्नेट की वजह से यहां पर मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है, उस मैग्नेटिक फील्ड से यहां पर, उस मैग्नेटिक फील्ड का वैल्यू यहां पर कितना होगा? चलो लिखते हैं एक बार, फ्लक्स लिखते हैं, चलो मान लेते हैं टू वेबर, टू वेबर हालांकि नहीं है, एक दो तीन चार, फोर वेबर मान लेते हैं, चलो जाओ फोर वेबर लिख लेते हैं। तो फ्लक्स है तो मैग्नेटिक फील्ड भी होगा ना यहाँ पर, तो मैग्नेटिक फील्ड मान लेते हैं यहाँ पर कि फोर टेस्ला, चलो मान लेते हैं मैग्नेटिक फील्ड भी, ठीक है। अब जब इसको दूर लेके जाएंगे तो मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा? जीरो नहीं होगा, पहले थ्री टेस्ला होगा, फिर टू टेस्ला होगा, फिर वन टेस्ला होगा, फिर धीरे धीरे जीरो हो जाएगा। तो बोलेगा अरे अरे भाई साहब मैग्नेटिक फील्ड घट गया, तो ये तो एनर्जी वॉयलेट हो गया ना। तो उसको क्या करना चाहेगा वो? वॉयलेट हो गया तो क्या करना चाहेगा बताओ? उसको मैग्नेट को वापस बुलाना चाहेगा, यानी कि जीरो से फिर वापस कितना कर देगा? फोर टेस्ला। और ये फ्लक्स भी वापस कितना हो जाएगा? फोर वेबर। तो उसके लिए यहां पर कौन सा पोल चाहिए? चलो यहां पर बताते हैं, बनाते हैं यहां पर, हम्म, साउथ पोल। तो यहां पर देखो ऐसे किए हम लोग। अब कुछ देर बाद हमको मैग्नेट कहाँ दिखेगा? हम्म, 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 यहां दिखेगा।
यहाँ कहीं नॉर्थ और ये साउथ, और ये बेचारा फील्ड लाइंस ऐसे निकल जाएगा, इससे एक भी पास नहीं करेगा। तो अभी इसके अक्रॉस, इसके अक्रॉस अब मैग्नेटिक फील्ड कितना हो गया, इसके अक्रॉस जीरो टेस्ला, और फ्लक्स कितना हो गया, जीरो वेबर। अब ये बोलेगा अरे भाई साहब दूर चल गया ये, तो पास बुलाना होगा, फोन करेगी कहाँ है भाई साहब, उतना दिन से फोन नहीं उठाया। तो यानी कि तीसरा देखना, ठीक है, तीसरा देखना अभी, है ना, साफिया एक्सपीरियंस है, तो तीसरा देखना अभी ये पास आ गया, ठीक है। तो पास आने के लिए, अच्छा इसका यानी कि स्पीड इस तरफ हो गया ना, अपने आप, अपने आप इस तरफ आ जाएगा। पहले हम लोग लेके गए इस तरफ, ठीक है, तो अपने आप उस तरफ आया। तो यानी कि यहाँ पर अब बताओ बैटरी के पहले तो कैसा होगा यार, यहाँ पर पहले कौन सा पोल चाहिए वो डिसाइड कर लो, जाओ पहले पोल से ही मतलब है ना हमको। तो यहाँ पर हमको चाहिए साउथ पोल, ठीक है। अब साउथ पोल में करंट कैसा होता है, क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज के लिए यहाँ पर कैसा बैटरी चाहिए होगा बताओ, ये ऊपर वाला ऐसे और ये इंड्यूस्ड ईएमएफ। तो क्या क्या होगी इसमें कि पहले मैग्नेट, पहले यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्या कर रहा था, डिक्रीज। तो डिक्रीजिंग मैग्नेटिक फील्ड के कारण, देखो ये डिक्रीज हो रहा है ना magnetic field, decreasing magnetic field के कारण जो फ्लक्स होगा वो भी क्या करेगा, फ्लक्स जो है वो भी क्या करेगा, डिक्रीज। तो अगर फ्लक्स डिक्रीज हुआ मतलब कि, अ, फोर वेबर से जीरो वेबर हो गया, तो यहां पर ऐसा बैटरी पैदा होगा या ऐसा बोलो ऐसा करंट पैदा होगा कि जो भी यहां पर हो रहा है उसको वो क्या करेगा, अपोज। तो यहां पर क्या हो रहा था, दूर जा रहा था, तो उसको पास बुलाएगा। यानी इस बार सपोर्ट कर रहा है कि अपोज कर रहा है यार, इस बार तो सपोर्ट कर रहा है, उसको पास बुला रहा है, ठीक है। तो मतलब कि यहां पर फिर यहां पर साउथ पोल, तो ये कहानी हुआ, अब इसको हम लोग थ्योरेटिकली लिखते हैं, ठीक है। इसको बना लो जल्दी, उसका जस्ट उल्टा है कि नहीं बताओ, ये जो भी पढ़ी हो बनाओ देना। एक चीज पे ध्यान देना, यहां पर ये, यहां पर जो बहुत लोग पूछता है कि सर यहां पर मतलब करंट आते ही रहेगा क्या, बहुत लोग पूछता है सर ये करंट यहां पर रहेगा ही। देखो पहले समझ लो, अब यहां से ये तीसरा केस में याद करो, तुमको दिखाए थे पीछे सब चीज गायब हो गया था ना, मतलब कुछ भी दिखाई दे रहा था वहां पर, नहीं दिखाई दे रहा था। तो तुम चाहो ना तो यहां पर ये चीज मत बनाओ, तुम चाहो तो यहां बना लो, यहां साउथ ले लो और यहां पर क्या बना लो बोलो, यहां क्या बनाओगी, बैटरी ऐसे करके।
जीरो कर देना है क्या?
हाँ क्योंकि इसमें तो जीरो करना है ना, अगर तुम इसमें दिखा दोगी तब तो लगेगा कि करंट यहां बह ही रहा है, नहीं समझी। जब ये यहां पहुंच गया वापस तो फिर यहां साउथ ही लगेगा। देखो ये साउथ यहां पर डेवलप करना चाहिए, यहां नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये साउथ ना इसमें डेवलप होना चाहिए, क्यों होना चाहिए देखो बता रहे हैं। ये दूर गया तो दूर गया तो पास बुलाना है, तो दूर गया तो यहां पर साउथ डेवलप करेगा, तो जैसे ही ये यहां पर आ जाएगा रहेगा साउथ यहां पर, लेकिन आने के बाद ये क्या हो जाएगा, छुन्न हो जाएगा, गायब हो जाएगा। जैसे पिछले वाले केस में क्या हुआ था, पिछले वाले केस में क्या हो रहा था बताओ, पिछले वाले के, अरे वही तो कह रहे तुमको, जब वो पास आ गया तो बोलेगी ना फोन रख बकलोल बहुत हो गया, तो फोन काट देगी ना फिर, ये बकलोल भिखारी कुछ नहीं कर रहा था, बस एक्टिंग कर रहा था दूर जाने का। तो वही चीज होगा यहाँ पर। देखो पिछले वाले केस में तुम गौर करना कि यहां पर कुछ भी नहीं था, मतलब वो दूर में था। तो फिर सेकंड केस में तुमको क्या दिखाए थे, पास आ रहा था वो, तो पास आ रहा था तो यहाँ पर कौन सा पोल डेवलप हुआ था? पास आ गया तब नॉर्थ डेवलप हुआ। उसके बाद फिर क्या हुआ, नॉर्थ डेवलप हुआ। ती-, तीसरे केस में क्या देखे, नॉर्थ गायब हो गया क्योंकि वो दूर चल गया था। तो यहाँ पर देखो साउथ डेवलप किए। अब देखो यार इसके बाद और भी केसेस हुआ, ऐसा नहीं कि इसके बाद थर्ड केस होगा, फोर्थ होगा, फाइव होगा, मतलब वो धीरे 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 पास आएगा, लेकिन लास्ट में यहां पर क्या होगा, यहां आकर के रुक जाएगा। अब यहां साउथ नहीं होना चाहिए, क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि यहां साउथ अब तो ये अंदर घुस जाएगा, तब तो बढ़ा देगा उसको। समझ रही हो क्या हम कह रहे हैं? तो ये क्या यहाँ पर साउथ नहीं बनाना चाहिए? हालांकि तुम बनाओगे समझने के लिए तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एक्चुअल कॉन्सेप्ट पकड़ो। जैसे यहाँ पर ये पहुंच गया उसके बाद यहाँ से सारा चीज गायब हो जाएगा। समझ में आया कि नहीं आया? यहाँ पर फिर करंट कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि वो अपना काम कर चुका, अब अपना काम वो कर चुका है, अब ये सब सब गायब हो जाएगा। इस लूप में वापस करंट कितना हो जाएगा, जीरो। लेकिन अगर तुम इसको फिर ऐसे ले गई तो फिर यहां डेवलप होगा। इसलिए कह रहे हैं ऐसे ऐसे करते रहो ताकि करंट यहां मिलते रहे। जहां रोक दी इसको चल जाएगा सब चीज। समझ में आया कि नहीं आया?
तो जीरो कैसे हो गया? इनिशियली फोर था ना।
क्या? हाँ, जीरो, ये जीरो यहां पर करंट हो जाएगा, मैग्नेटिक फील्ड तो रहेगा, यहां पर फ्लक्स रहेगा। फ्लक्स कितना होगा यहां पर? आ, फ्लक्स हो जाएगा फोर वेबर, और मैग्नेटिक फील्ड कितना हो जाएगा, फोर टेस्ला। अरे भाई कैसे हुआ समझ में आया कि नहीं? देखो बता रहे भाई, इसका मैग्नेटिक फील्ड लाइन पास करेगा ना, तो इसका मैग्नेटिक फील्ड लाइन जो पास कर रहा है, तो यहां पर देखो जब भी किसी प्लेन ऑफ पेपर से मैग्नेटिक फील्ड पास करता है तो उसकी वजह से मैग्नेटिक फ्लक्स बनता है। पढ़ी हो ना फ्लक्स का formula B A cos theta. तो तुम अगर तुमको ये फो-, फोर वेबर में डाउट है ना तो एक सम, तुमको समझाते हैं छोटा सा, यहाँ पर देखना, यहाँ पर फ्लक्स का फॉर्मूला बोलो क्या होता है, बी ए कॉस थीटा होता है। अब ये मान लो कि इसका ये वाला जो कॉइल है इसका एरिया को हम वन मीटर स्क्वायर लेते हैं। एरिया कितना ले लिया इसका, वन मीटर स्क्वायर, तो वन ले लिया। कॉस कितना ले लिए, जीरो डिग्री। क्यों जीरो डिग्री लिए? क्योंकि इस कॉइल का एरिया ऐसे और मैग्नेटिक फील्ड भी ऐसे, तो एंगल जीरो डिग्री होगा। अच्छा मैग्नेटिक फील्ड कितना बोल रहे हैं हम, फोर टेस्ला, तो आंसर कितना आएगा, फोर वेबर आएगा। ऐसे हम कह रहे हैं फोर वेबर। तो क्या फ्लक्स को करंट बनने से कोई मतलब है? नहीं है। तो वही कह रहे हैं कि यहां पर फ्लक्स रहने से कोई नहीं, लेकिन करंट, इंड्यूस करंट जो है वो गायब हो जाएगा। क्योंकि इंड्यूस करंट क्यों आया था? ताकि यहां पर क्या डेवलप कर सके, साउथ पोल। अब हो गया, वो पास आ गया, काम हो गया, तो ये हट गया भैया वो। समझ में आया कि नहीं आया? तो यानी कि यहां पर कौन सा करंट तुम दिखाओगे, I dash. तुम चाहो तो यहां भी दिखा सकती हो, लेकिन फिर अगला केस एक और बनाना पड़ेगा जिसमें यह दिखाना पड़ेगा कि वो अब गायब हो गया। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो वापस जो चीज था वही देखो डायग्राम वापस मिल गया तुमको। ठीक है, चलो बनाओ इसको। अच्छा, हम लोग यहां पर क्या किए थे, इसको अवे ले गए थे, अवे, और पिछले केस में क्या कर रहे थे, पास ले जा रहे थे। ठीक है, <clears throat> तो बेचारा अभी दूर जा रहा था तो उसको फिर पास बुला के और फिर फोन काट दी, बातें नहीं करना है। ठीक है, हाँ तुम अपना क्यों बता, देखो यहाँ पर, यहाँ पर पहला पॉइंट देखो, <laughs> पहला पॉइंट देखना, पहला पॉइंट क्या लिखोगी कि इसमें हाँ, मतलब कि यार वो सब अब थ्योरी नहीं लिखेंगे हम लोग कि वो पहले दूर में था, वो प-, पहला में लिखवा दिया गया है, वो पहले दूर में था, मतलब सॉरी पहले दूर में था तो दूर में था तो फिर उसको पास लेके गए तो फिर उसको दूर भगा दिए।
अब हम ही लोग को पता है।
वही चीज़ यहाँ पर फिर से रिपीट करना होगा कि वो पहले पास में था तो हम लोग उसको ड्रैग करके दूर ले गए, तो फिर वो, फिर उसको पास बुलाने के लिए पोल डेवलप करना पड़ा। तो हम लोग यहाँ पर कॉन्सेप्ट लिखेंगे जो तुमको याद रखना है हमेशा। पहले जो फ्लक्स था, पहले जो ये बताओ यार, मैग्नेटिक फील्ड पहले, अ, इंक्रीज था या डिक्रीज था? मतलब डिक्रीजिंग हो रहा है मैग्नेटिक फील्ड या इंक्रीजिंग, बताओ। मैग्नेटिक फील्ड जो है डिक्रीजिंग या इंक्रीजिंग, सोच के बताओ।
फर्स्ट में ना।
नहीं नहीं नहीं, फर्स्ट में तो ज-, तुम पूरा प्रोसेस में बताओ कि मैग्नेटिक फील्ड घट रहा है या बढ़ रहा है। पूरा प्रोसेस के दौरान जब मैग्नेट को दूर लेके जा रहे हैं तो मैग्नेटिक फील्ड बढ़ रहा है या घट रहा है, ये पूछ रहे हैं।
बढ़ रहा है।
हम्म? एक जन बोल रही है बढ़ रहा है, एक जन बोल रही है घट रहा है, दोनों उल्टा उल्टा। देखो भाई, दूर लेके जा रहे हैं उसको तो घट रहा है ना फील्ड।
ओवरऑल आप कहाँ बोल रहे डेमोन्स्ट्रेशन टू का?
टू का दूर जा
टू का क्या लिखा है? डेमोन्स्ट्रेशन टू, उसी के बारे में लिखवाना है अभी। जब मैग्नेट को दूर लेके जा रहे हैं तो घट रहा है, तो यानी कि अच्छा उस केस में मैग्नेटिक फील्ड क्या था डेमोन्स्ट्रेशन वन में?
पास आ रहा था।
इंक्रीजिंग था, मतलब पास लेके जा रहे थे तो बढ़ रहा था। तो यहां पर इस केस में मैग्नेटिक फील्ड को क्या लिखोगी? इन, ये डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग, डिक्रीजिंग क्यों समझ गई ना? क्योंकि हम मैग्नेट को क्या लेके जा रहे हैं, अवे लेके जा रहे हैं फ्रॉम the loop. Clear है? तो ये डिक्रीजिंग होगा तो जो फ्लक्स बाबू है, बेचारा जो फ्लक्स है वो कैसा रहेगा बताओ? ये बेचारा फ्लक्स के साथ क्या होगा? ये भी डिक्रीजिंग होगा ना भाई, four weber, three weber, two weber, one weber, zero weber. तो उसको फिर वो इंक्रीज करने के लिए सेकंड, देखो सेकंड केस में क्या है ना यार, सेकंड केस में हम तुमको ये दिखा रहे हैं कि एकदम दूर चलिए गया, हम तुमको वो सब नहीं दिखा रहे कि यहाँ पर है फिर और दूर है फिर और दूर, वैसे नहीं दिखा रहे, हम तुमको ये दिखाए कि एकदम दूर चल गया, मतलब जीरो हो गया, ठीक है। तो अब तुमको हाँ फाइनल हम कंडीशन दिखा रहे थे। अब यहाँ पर ये फ्लक्स डिक्रीजिंग है, तो अब ईएमएफ बताओ क्या करेगा, इसको इस बार बढ़ाना पसंद करेगा वो या घटाना? और बढ़ाना, क्योंकि बढ़ा के वापस उसको कंजर्व करना है। मैग्नेटिक फील्ड घट रहा है, ऐसा कैसे हो सकता है? मैग्नेटिक फील्ड घट कैसे सकता है? मैग्नेटिक फील्ड अगर फोर टेस्ला था तो फोर ही होना चाहिए ना, तो उसको फोर वापस करने के लिए उसको क्या करना पड़ेगा, मैग्नेट को पास लेके आना पड़ेगा। तो पास लेके आने के लिए जो ईएमएफ इंड्यूस होगा, ईएमएफ इंड्यूस होगा वो इस बार, अ, ऐसा इंड्यूस होगा कि कौन सा पोल डेवलप करेगा बताओ, साउथ पोल, क्योंकि उसका नॉर्थ पोल उस तरफ था, ठीक है। तो डिपेंड करता है कंडीशन पे, देखो क्या हमेशा ये साउथ होगा, क्या हमेशा ये साउथ डेवलप करेगा, नहीं डेवलप करेगा, ठीक है। तो यानी कि अभी फिर यहां पर आएगा इंड्यूस्ड करंट। अच्छा इंड्यूस्ड करंट क्यों आता है बता दो तुम? जो फराडे कह रहा था करंट आ जाता है कॉइल में, करंट ऐसे क्यों कह रहा था वो, क्यों कह रहा था समझिए आज? क्योंकि करंट को इसीलिए आना था ताकि वो पोल डेवलप कर सके, और वो गलत समझ बैठा था उसको, ठीक है, वो गलत नहीं समझ बैठा था, उसको भी थोड़ा थोड़ा समझ में आ रहा था। तो ये साउथ पोल डेवलप करने, वही हम तुमको कह रहे हैं कि इंड्यूस्ड ईएमएफ और इंड्यूस्ड करंट तो बहाना है, असली मकसद तो साउथ पोल या फिर नॉर्थ पोल डेवलप करवा के कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी को सेटिस्फाई करवाना है। This is Lenz law, यही Lenz Law है ना, ठीक है। तो चलो हम लोग Lenz Law का अपना यहाँ पर एक बार स्टेटमेंट लिखते हैं, ठीक है। क्या स्टेटमेंट लिखोगे? देखो स्टेटमेंट बड़ा जोरदार है Lenz Law, ये यही एकदम एग्जाम में एकदम छाप छाप के आना, ठीक है। पहले ये बताओ यार Lenz Law किस लिए है, तुमसे कोई पूछे किस लिए है Lenz Law तो क्या बोलोगी, क्या बोलोगे बताओ? Lenz Law किस लिए है कोई पूछेगा तो क्या बोलोगी? तुम कहोगी कि सर Lenz Law है डायरेक्शन बताने के लिए। क्या चीज का डायरेक्शन? इंड्यूस्ड करंट का या फिर इंड्यूस्ड ईएमएफ का। बहुत लोग बोलते हैं सर ईएमएफ का डायरेक्शन कहां से हो जाएगा? अरे बकलोल, बैटरी को तुम जैसे सेट कर रही हो उसी हिसाब से आ रहा है ना करंट। बैटरी को अगर तुम ऐसे सेट करोगी तो करंट ऐसे आएगा, अगर बैटरी को उल्टा करोगी तो करंट ऐसे जाएगा। तो इंड्यूस्ड ईएमएफ का डायरेक्शन हुआ कि नहीं?
आप सेट नहीं ना कर सकते।
हाँ सर आप बोल रहे थे ईएमएफ का
क्या
कोई डायरेक्शन।
हाँ कोई डायरेक्शन नहीं है, लेकिन वो देखो बैटरी का डायरेक्शन कहने का मतलब क्या है, हम बता रहे हैं कि बैटरी अगर ऐसे सेट होता है तो करंट ऐसे फ्लो करेगा, बैटरी अगर उल्टा सेट होता है तो करंट ऐसे फ्लो करेगा, वो हम कह रहे हैं।
वो करंट के सेट होगा ना क्योंकि साउथ
हाँ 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 हाँ, लेकिन उसका डायरेक्शन तो है ना, मतलब कि खुद का मतलब अपने से डायरेक्शन नहीं डिसाइड कर रहा है, लेकिन अगर बैटरी को हम लोग चेंज करते हैं तो उसी हिसाब से करंट बनेगा, वो मेरा कहने का मतलब है। तो तुम ये कह सकते हो कि इंड्यूस्ड ईएमएफ का एक डायरेक्शन होगा, खुद का वो नहीं है, सिचुएशन के हिसाब से उसका डायरेक्शन है, है कि नहीं बताओ। तो, तो अगर तुमको कोई बोले ना डायरेक्शन, देखो ऐसे लिखा रहता है Lenz Law किताब में, ऐसे लिखा रहेगा, बहुत सारे किताब में ऐसे लिखा रहेगा, the direction of induced EMF is such that it opposes any change. समझ जाओगे इसका मतलब, the direction of induced EMF is such that it opposes any change. चलो देखो यहाँ पर Lenz Law, Lenz Law के बारे एक लाइन क्या बोलोगी कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है उसका डायरेक्शन, इसको सुनो दोबारा मेरा, इंड्यूस्ड ईएमएफ है उसका डायरेक्शन ऐसे होगा कि वो जो भी चेंज हो रहा है उसको अपोज करेगा। जो भी चेंज कहने का मतलब मैग्नेट दूर जा रहा है तो उसको पास बुलाएगा, पास आ रहा है तो दूर भगाएगा, ताकि क्या कि एनर्जी कंजर्व रहे, ठीक है।
या पास
तो वही बात है कि अगर दूर जाएगा तो बोलेगा अरे रे कहाँ जा रहा है, पास पास आएगा तो बोलेगा दूर भिखारी दूर जाओ। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर लिखेगा क्या तुम लोग, अब इसमें अच्छा इसको तुम ये भी बोल सकती हो कि जो इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन होगा वो इस टाइप से होगा कि जो भी चेंज आ रहा है उसको अपोज करेगा। सेम बात है ना, इंड्यूस्ड ईएमएफ और इंड्यूस्ड करंट दोनों को तो सेम सेम साथ साथ चलता है दोनों। तो अगर इंड्यूस्ड ईएमएफ लिखा रहा है या इंड्यूस्ड करंट लिखा है तो घबराने का बात नहीं होगा उसमें, ठीक है। ज्यादा सही क्या होगा बोलना, ज्यादा सही इंड्यूस्ड करंट बोलना होगा या इंड्यूस्ड ईएमएफ? ज्यादा सही होगा इंड्यूस्ड ईएमएफ बोलना। बोलोगे क्यों सर? क्योंकि ना देखो मेरे पास जो फॉर्मूला है वो ऐसा है, E is equals to D phi by D T, याद है?
हाँ सर।
नया फॉर्मूला तो ये है ना, बाकी करंट का भी लिखते हैं हम लोग, करंट का याद है कि नहीं याद है? यहां लिखते हैं चलो हम करंट का D phi by D T into one by R लिखवाए थे पिछले क्लास ये। तो ये इंड्यूस्ड करंट ईएमएफ का हुआ, इंड्यूस्ड करंट का। ये तो देखो, अच्छा ये बताओ यार, इस ईएमएफ के ये जो करंट है इसके अंदर कौन है? ईएमएफ है, इसके अंदर ईएमएफ छुपा हुआ है कि नहीं? लेकिन हमको नया बात क्या पता चला जब हम लोग पढ़ेंगे चैप्टर, नया बात तो ये पता चला ना, नया बात तो ये पता चला, ठीक है। इसीलिए कह रहे हैं कि इंड्यूस्ड ईएमएफ कहना ज्यादा सही रहेगा, लेकिन कोई बात नहीं, तुम दोनों में से कुछ भी लिख लो, दोनों सही होगा। अच्छा देखो यार, फराडेज लॉ कहती, Lenz Law कहते हैं इसको, ये कहां कोई फॉर्मूला दिया Lenz Law? क्या अभी तक तुमको हम कोई Lenz Law का फॉर्मूला बताएं? अभी तक कोई फॉर्मूला लिखवाया गया? बिना फॉर्मूला के सारी चीज एक्सप्लेन कर रहे हैं। तो फिर इसको लॉ का, इसको तो लेंस करेक्शन कहना चाहिए ना, लेंस करेक्शन मतलब सही करेक्शन जो किया वो लास्ट चीज है ना। क्यूरी है बकलोल, क्यूरी कहां से आ गई यहाँ पर? वो करेक्शन थोड़ी तो बर्बाद कर दी थी सारा चीज। देखो यहाँ पर,
क्यों भी नहीं बोल रहे सर।
अच्छा थ्योरी देखो, देखो यहाँ पर ध्यान से देखना, वो क्या, वो क्या फॉर्मूला दिया नहीं है, देख फॉर्मूला देखना, ये फॉर्मूला है उसका, ये है उसका, माइनस लगा दिया।
नेगेटिव साइन।
माइनस क्यों लगाया समझ रही हो ना, कि जो ईएमएफ आएगा वो जो भी चीज दिखाई दे रहा है उसको अपोज करेगा, मतलब अगर वो दूर जाएगा तो पास बुलाएगा, पास आएगा तो दूर भगाएगा। Any change, any change in magnetic flux is opposed by EMF. Magnetic flux में अगर डिक्रीजिंग होगा तो इंड्यूस्ड करंट ऐसा आएगा कि इस फ्लक्स को क्या कर देगा, इंक्रीज। अगर ये घट रहा है तो उसको बढ़ाएगा, और पिछले केस में याद करो वो घ-, बढ़ रहा था तो उसको क्या कर रहा था, वो घटा रहा था। तो वही इसीलिए माइनस साइन है, negative. What does negative sign signifies? क्या इसका कोई मैथमेटिकल मीनिंग है? नहीं, कोई मैथमेटिक्स नहीं है यहाँ पर माइनस आने का कि भाई साइन थीटा का, सॉरी कॉस थीटा का डिफरेंशिएशन माइनस साइन थीटा इसलिए माइनस आ गया, वो कारण नहीं है। माइनस यहाँ पर फिजिकल मीनिंग दे रहा है, कुछ फिजिक्स समझा रहा है, और बहुत बेहतरीन फिजिक्स। क्या समझा रहा है कि, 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 कि जो भी चेंज होगा ईएमएफ यानी कि बैटरी ऐसा पैदा होगा कि उस चेंज को वो अपोज कर दे। अपोज का मतलब समझती हो? अपोज का मतलब दूर भगा देगा। अपोज का मतलब ये मत सोचो कि दूर भगा देगा। अपोज करने का मतलब है बढ़ रहा है तो घटाएगा, घट रहा है तो बढ़ाएगा। हाँ हाँ ठीक है, अगर वो बढ़ना भी पसंद करेगा तो उसको घटा देंगे, घटना पसंद करेगा तो उसको बढ़ा देंगे, ताकि एनर्जी कंजर्व हो जाए यार।
एक्शन करेगा, बढ़ा दे।
Energy can neither be created. Create कब होता है? जब पास आता है, दूर जाता है तो डिस्ट्रॉय होता है। दोनों में से कुछ नहीं होना चाहिए, ट्रांसफॉर्म होना चाहिए। तो ट्रांसफॉर्मेशन बीच में हुआ ना, वो दूर गया पास आया, लेकिन जितना है उतना ही रह गया मामला। ठीक है, चलो तो हम लोग इसका अब देखो ये फॉर्मूला पहले लिखोगी। ये फॉर्मूला कौन दिया? Lenz Law. ठीक है, अब इसका डेफिनेशन लिखते हैं Lenz Law का, है ना। सोच रही हो अभी डेफिनेशन लिखवा रहे तुमको Lenz Law का, अगर कहीं पढ़ोगी कॉलेज में पहले स्टेटमेंट लिखवाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या लिखोगी? It states that, लिखो लिखो, it states that, साथ में लिखो, it states that any change, any change in, it states that, रुको एक मिनट, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ, it states that, it states that the direction, लिखो अब, it states that the direction, direction of induced current या फिर induced EMF, direction of induced current, EMF से प्यार हो गया लगता है हमको, बार बार वही लिख दे रहे हैं। The direction of induced current is such that, is such that it opposes, it opposes any change, any change in, किस, किसमें चेंज को अपोज करेगा? मैग्नेटिक फ्लक्स। और ये किसका मैग्नेटिक फ्लक्स का चेंज को अपोज करेगा? मैग्नेट का, कॉइल का। कॉइल का जो मैग्नेटिक फ्लक्स है अगर वो डिक्रीज करेगा तो उसको इंक्रीज करना है, तो magnetic flux linked with the coil.
फिर क्या हेडिंग दे रहे हैं?
अच्छा, इसका उल्टा सिंपल स्टेटमेंट क्या बोल सकती हो? The direction of induced EMF is such that it opposes any change. खत्म। अगर तुम सब भूल भी जाओ ना तो एक लाइन में लिखना बस, the direction of induced EMF is such that it opposes any change. खत्म। ठीक है, खत्म, टाटा बाय बाय। चलो अब ये माइनस के बारे में हम लोग लिखते हैं ना, माइनस का क्या सिग्निफिकेंस है, पूछता है एग्जाम में, what does the negative sign indicate in Lenz law, तो उसके बारे में क्या लिखोगी?
To oppose.
Hmm, opposition in any change. ठीक है, यहाँ पर लिखते हैं हम लोग। तो ये देखो कुछ नहीं किया वो, बस माइनस। अच्छा यार, ये याद करो यार, तुमको जैसे सर फॉर्मूला हम लिखवाए थे, शायद तुमको याद हो पता नहीं, E is equals to D phi by D T, और यहाँ पर ऐसे मॉडुलस लगा रहे थे या फिर इसमें मॉडुलस लगा रहे थे।
हाँ सर।
उसका मतलब ये था कि जो फराडे था वो सिर्फ इस ई का वैल्यू बता रहा था, लेकिन ये तो ई का डायरेक्शन बता रहा है कि किधर होगा, तो इसलिए अब इसमें मॉडुलस मत लगाना। एग्जाम में आता है ना तो लिखता है what is the magnitude of EMF and the direction of EMF, तो समझ जाओगे ना। मैग्नीट्यूड मतलब क्या बोल रहा है वो, मैग्नीट्यूड मतलब D phi by D T निकालिए। डायरेक्शन पूछेगा तो, तो तब तुमको फिगर देखना पड़ेगा कि फिगर में इंक्रीजिंग दिया है या डिक्रीजिंग। हाँ बोलो क्या कह रही हो?
सर फराडे से ये भी बताया था ना कि ईएमएफ कितना वोल्ट का होगा।
हाँ तो ये क्योंकि ये फॉर्मूला तो वही दिया है ना, फ्लक्स का वैल्यू डाल दो यहाँ पर, फ्लक्स को डिफरेंशिएट कर दो और ईएमएफ निकाल लो, ये तो पता ही है तुम लोग को। फ्लक्स को वैल्यू दिया रहेगा सवाल में, उसको डेरिवेटिव करके और ईएमएफ निकाल लेना है। वो तो फराडे भी करके चल गया था। मेन ये माइनस सोचो, ये माइनस साइंटिस्ट लोग का एकदम होश उड़ा दिया। अच्छा तो ये डायरेक्शन में पहले देखो तीन, दो पॉइंट था मेरे पास सबसे इंपॉर्टेंट, तीन था ऐसे। ये इंड्यूस्ड करंट का डायरेक्शन बता चुके वो, इंड्यूस्ड ईएमएफ का डायरेक्शन बता चुके वो, कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी कैसे सेटिस्फाई हो रहा वो भी बता चुके, सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं सेटिस्फाई हो रहा बताओ। अच्छा एक और चीज यहां पर इंपॉर्टेंट कि इसका प्रिंसिपल क्या है। प्रिंसिपल समझती हो? प्रिंसिपल मतलब ये सारा मैकेनिज्म हो कैसे रहा है। मैकेनिज्म ऐसे हो रहा है कि तुम मैग्नेट को ऐसे ऐसे कर रही हो, तो मैग्नेट को ऐसे ऐसे कर रही हो तो ये मैकेनिकल एनर्जी हुआ या इलेक्ट्रिकल एनर्जी हुआ? जब ऐसे ऐसे मैग्नेट को कर रही हो तो मैकेनिकल नहीं समझती हो ना। मैकेनिकल इंजीनियर का नाम सुनी हो? मैकेनिकल इंजीनियर वो क्या करता है, गाड़ी उड़ी में बनाता उनाता है, टाइट टूट करता है, मतलब कि उसका हाथ का काम रहता है, मतलब उसको मैकेनिक्स करना पड़ता है। मैकेनिक्स कहने का मतलब है कि कार का शोरूम ये सब में उसका जॉब लगता है, जो मैकेनिकल इंजीनियर होता है, कार का पार्ट्स ये सब का उसको नॉलेज होता है। तो मैकेनिकल का मतलब होता है कोई चीज़ का वर्क डन करना। जैसे फॉर एग्जाम्पल दो टाइप का मैकेनिकल एनर्जी होता है, एक होता है पोटेंशियल एनर्जी और एक होता है काइनेटिक एनर्जी। तो ये जब ऐसे ऐसे कर रहे हैं तो ये कौन सा एनर्जी है? Kinetic energy. मैकेनिकल के अंदर कौन सा एनर्जी है? Kinetic energy. तो यहां पर हम लोग जो मैग्नेट को ऐसे ऐसे मूव कर रहे हैं वो मैकेनिकल वर्क है, और उस मैकेनिकल वर्क से लूप में क्या पैदा हो रहा है? लूप में क्या पैदा हो रहा है? करंट। तो यानी कि मैकेनिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो रहा है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। तो यहां पर यहां पर कंजर्वेशन मतलब कि एनर्जी ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है बताओ? मैकेनिकली किसमें बदल गया? बहुत लोग पूछ रहे थे ना भैया भकलोल ये जो लूप है इसमें करंट कैसे पैदा हो जाएगा? तो उसका आंसर क्या होगा? बोलेगा कि देखो वहां से सब पूछा रहा था कि एनर्जी तो क्रिएट हो रहा है यहां पर, तुम लूप को ऐसे ऐसे करके एनर्जी क्रिएट, करंट कैसे पैदा कर लेगा, ऐसे बोल रहा था उसको सब। तो उसका जवाब वो क्या दिया, देखिए भैया ये मैकेनिकल वर्क है। मैकेनिकल वर्क मतलब हम ऐसे ऐसे कर रहे हैं तो मेहनत कर रहे हैं ना, तो ये जो हम ऐसे ऐसे कर रहे हैं ना उसके वजह से लूप में क्या पैदा हो रहा है? करंट। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा? बहुत लोग पूछ रहा था कि भैया ये तो एनर्जी क्रिएट हो रहा है, तो देखिए क्रिएट नहीं हो रहा है, क्रिएट नहीं हो रहा है, हम ऐसे ऐसे मेहनत तो कर रहे हैं, वही मेहनत किस में बदल जा रहा है? करंट में। तो यानी कि अगर तुमसे कोई पूछेगा कि जो तुम चैप्टर पढ़ती हो electromagnetic induction, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक का मतलब क्लियर है ना, मैग्नेटिक, मैग्नेटिक फील्ड से क्या पैदा हो रहा है? इलेक्ट्रिसिटी। मैग्नेटिक फील्ड से क्या पैदा हो रहा है? इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं, इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो रहा है, करंट पैदा हो रहा है, ये मतलब है। तो तुमसे कोई पूछेगा ईएमआई का प्रिंसिपल क्या है, electromagnetic induction का प्रिंसिपल क्या है, तो तुमको क्या बोलना है? मैकेनिकल किसमें बदल रहा है?
तो यहाँ पर हम लिख देते हैं एक बार, अ, पहले इसका माइनस साइन का सिग्निफिकेंस लिखेंगे, फिर यहाँ पर हम प्रिंसिपल लिख देते हैं। What is the principle in all these? उसका जवाब है मैकेनिकल एनर्जी। मैकेनिकल एनर्जी मतलब जो हम लोग मेहनत कर रहे हैं, मैग्नेट को मोशन करवा रहे हैं, वो मोशन किसमें बदल जा रहा है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी। इलेक्ट्रिकल एनर्जी, ये एकदम रट लेना है। अच्छा, तुमको पता है इसी प्रिंसिपल पे बहुत सारा हम लोग इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट भी बनवाए हैं, जैसे कि एसी जनरेटर। एसी जनरेटर का नाम सुनी हो? नहीं सुनिए, भिखारी आदमी।
अलग अलग चीज है ना सर दोनों।
चलो यहाँ पर हम लिखते हैं पहले, नहीं एक ही चीज़ है, एसी जनरेटर, एसी जनरेटर शादी वाला।
तो वो
देखो यहाँ पर नेगेटिव साइन, नेगेटिव साइन के बारे में लिख दे रहे हैं पहले हम। नेगेटिव साइन इंडिकेट्स
क्या
दैट, है पढ़ना है, that any change,
sir next chapter वही है ना?
हाँ वो तो ऑल्टरनेटिंग करंट है चैप्टर, उसके अंदर पढ़ना है एसी जनरेटर, ठीक है। Negative sign indicates that any change in, any change in flux is opposed. जो भी चेंज होगा उसको हम अपोज कर देंगे, और ये अपोज कौन करेगा? ईएमएफ, ठीक है, ईएमएफ। अच्छा, इसको अगर हम ऐसे लिख दें V is equals to D phi by D T, तो माथा पटक लोगी। इसको अगर V is equals to D phi by D T, तो V का मतलब भी पोटेंशियल डिफरेंस होता है। अच्छा, इसका यूनिट क्या होता है? वोल्ट होता है, पता है सब, ठीक। चलो एक हम क्वेश्चन देते हैं अब, चलो हम्म, चलो क्वेश्चन देखो बाबू इसके ऊपर, ठीक है। क्वेश्चन देखना है इसके ऊपर, है ना। देखो एक क्वेश्चन है बढ़िया, इससे कॉन्सेप्ट क्लियर होगा बहुत, ठीक है। किसके ऊपर है सारा? Lenz Law के ऊपर। अब तुमको बस एक लूप दिया रहेगा, एक लूप दिया रहेगा और बोलेगा कि बताओ इसमें। अच्छा, तुमको ना दो चीज़ सोचना है हमेशा, हमेशा दो चीज़ के बारे में सोचना है कि जो मैग्नेटिक फ्लक्स है, मैग्नेटिक फ्लक्स वो इंक्रीज कर रहा है या डिक्रीज, और दूसरा इसके बारे में भी सोचो कि मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज कर रहा है या डिक्रीज, वो भी सोचना पड़ेगा। ये समझिए मेरे बात, हम क्या बोले, मैग्नेटिक फ्लक्स इंक्रीज करेगा या डिक्रीज, या मैग्नेटिक, क्योंकि देखो मैग्नेटिक फील्ड किससे लिंक्ड है? मैग्नेटिक फ्लक्स से। अगर फील्ड घट रहा है तो फ्लक्स भी घटेगा, फ-, अ, फील्ड बढ़ रहा है तो फ्लक्स भी बढ़ेगा। तो तुमको क्या बोल रही दोनों में? हाँ, तो आंसर समझ में आ जाएगा। लेकिन नहीं, हम, हम एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तुमको समझा रहे हैं। हो सकता है कि वहां पर यह लिखा रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड डिक्रीज कर रहा है, है ना, किसी किसी क्वेश्चन में लिखा रहा है मैग्नेटिक फ्लक्स डिक्रीज कर रहा है, तो दोनों का मतलब सेम है वो, क्योंकि दोनों एक ही चीज़ बता रहा है, ठीक है। तो देखो अब यहाँ पर हम एक बढ़िया क्वेश्चन लेते हैं। यहाँ पर देखो तुमको एक स्ट्रेट वायर दिया है। स्ट्रेट वायर तुम ना पढ़ी हो मेरे से पहले फिजिक्स में चैप्टर 4 में, कि अगर एक इन्फाइनाइटली लॉन्ग वायर हो तो इन्फाइनाइटली लॉन्ग वायर में अगर करंट दौड़ाए तो उसकी वजह से उसके अगल बगल क्या बनता है? मैग्नेटिक फील्ड। भूल गई होगी पढ़ लिख के। अब यहाँ पर देखो एक और, अ, लूप है, ठीक है, और ये लूप कहाँ है? देखो एक चीज़ तुम देखना ध्यान से कि <clears throat> इसमें करंट ऐसे जा रहा है, ठीक है, ऐसे करंट जा रहा है। अच्छा, ये वायर कैसा होगा? ये वायर में मैग्नेटिक फील्ड कितना बनेगा तुम बताओ? इस इन्फाइनाइटली लॉन्ग वायर के वजह से मैग्नेटिक फील्ड कितना बनेगा? अगर ये वायर इन्फाइनाइटली लॉन्ग है तो इसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड कितना बनेगा बताओ?
इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर मान लो कि यहाँ पर तुमसे पूछ रहे हैं, इससे यहाँ से यहाँ तक ए डिस्टेंस पे कितना बनेगा बताओ, बताओ। ये बताया हुआ, बहुत बार बताया, पढ़ाया हुआ है। एक इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर है, उससे ए दूरी पे मैग्नेटिक फील्ड कितना बनेगा?
Mu naught I by two pi.
B is equals to mu naught I by, बोलो कि टू आर होगा,
Two pi. Two R.
Two pi A. Two R तो सर्कुलर लूप का होता है, ए क्योंकि यहाँ डिस्टेंस ए है इसलिए ए लिखे हैं। सर्कुलर लूप रहेगा तब टू ए होगा भकलोल। तो ये magnetic field due to infinitely long wire है, ठीक है। हाँ सही बोले, उसको बोल रहे भकलोल, ठीक है। अब देखो यहाँ पर, तो देखो यार एक चीज देखना तुम, अभी एक हम फॉर्मूला लिखे थे ना यहाँ पर, तो फॉर्मूला में जो B is equals to क्या लिखे थे, mu naught I by two pi R, यही लिखे थे। तो उसमें मैग्नेटिक फील्ड जो था वो करंट के क्या था, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। क्या था वहां पर, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अच्छा देखो अब तुमको ये सवाल कैसे दिया हुआ वो हम तुमको बताते हैं। सवाल में ये लिखा है, तो तुम ये फील हुआ तुमको कि इसके अगल बगल यहाँ मैग्नेटिक फील्ड बनेगा, मतलब इस वाले वायर का मैग्नेटिक फील्ड यहाँ पहुंचेगा कि नहीं बताओ भाई साहब, इस वायर की वजह से मैग्नेटिक फील्ड यहाँ तक पहुंचेगा कि नहीं पहुंचेगा, क्योंकि ए हम यहाँ पर लिए थे। अब तुमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है कि find the direction, find the direction of induced, of induced current, find the direction of induced current in coil, इसको नाम दे देते हैं ABCD, in coil ABCD, in coil ABCD, if, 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 सुन लो पूरा बात सुन लो।
तो स्क्वायर वाला कॉइल है।
हाँ भाई, कॉइल रेक्टेंगुलर सर्कुलर सब हो सकता है, है ना, रेक्टेंगुलर सर्कुलर स्क्वायर कुछ भी हो। कॉइल मतलब कि बंद चीज, कॉइल का मतलब ये थोड़ी है गोल भकलोल, गोल भकलोल।
हाँ सर पता है।
देखो यहाँ पर, of induced current in coil ABCD, if, if the current in straight wire, straight wire is increasing. देखो ये सवाल है, ध्यान से पढ़ो और जवाब दो इसका। ये वाला करंट कैसा है, ये वाला करंट कैसा है, पढ़ भकलोल ठीक से, इंक्रीजिंग कैसा है कहने का मतलब इसका नेचर कैसा है, इंक्रीज कर रहा है डिक्रीज कर रहा है। तो अगर ये करंट इंक्रीजिंग है तो इसके कारण बनने वाला मैग्नेटिक फील्ड भी कैसा होगा, इसके अगल बगल जो मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है वो इंक्रीजिंग होगा या डिक्रीजिंग?
नहीं सर डिक्रीजिंग होगा।
भिखारियों का बादशाह है तुम लोग। मैग्नेटिक फील्ड और करंट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है ना।
सर
हाँ क्या
इंड्यूस पूछे।
भाई, इंड्यूस इंड्यूस छोड़, अभी ये बताइए ये करंट इंक्रीजिंग है तो इसका अगल बगल जो मैग्ने, इसके वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है वो भी इंक्रीजिंग होगा कि नहीं? क्यों? क्योंकि फॉर्मूला पढ़ो रे, mu naught I by two pi A.
sir
तो अगर ये बी बढ़ रहा है तो आई बढ़ रहा है, ठीक है, बी बढ़ रहा है तो आई बढ़ रहा है। समझी?
ठीक है? तो यानी इसका मैग्नेटिक फ़ील्ड इसके अगल बगल क्या कर रहा है? इंक्रीज। तो तुमसे पूछ रहा है ये वाले लूप में, ये वाले लूप में करंट कैसा होगा, मतलब इंड्यूस्ड करंट यहाँ कैसा होना चाहिए। अच्छा ये बताओ, इसके वजह से जो बनने वाला मैग्नेटिक फ़ील्ड है वो क्या कर रहा है? इंक्रीज की डिक्रीज है?
फिर से बोलिए।
ये वाला जो करंट है इसके कारण जो इधर इधर अगल बगल मैग्नेटिक फ़ील्ड बन रहा है वो इंक्रीज कर रहा है डिक्रीज? इंक्रीज कर रहा है। तो एनर्जी कंजर्वेशन यहाँ पर वॉयलेट हो रहा है। कैसे वॉयलेट हो रहा है? क्योंकि क्योंकि मैग्नेटिक फ़ील्ड क्या कर रहा है?
बढ़
इंक्रीज कर रहा है। तो हमको उसको क्या करना पड़ेगा? तो उसके लिए इंड्यूस्ड करंट जो होगा इस इस वाले करंट को अपोज करेगा या सपोर्ट करेगा?
डिक्रीज अपोज
अपोज करेगा। तो वही पूछ रहा है कि कैसे अपोज करेगा, कैसा बनाए यहाँ पर करंट, क्लॉक बनाए भैया कि एंटी क्लॉक बनाए, यही पूछ रहा है सिंपल। तुमको हम सारे चीज़ एक्सप्लेन कर दिए। क्या एंटी?
एंटी
तुम एंटी हो। देखो अब यहाँ पर देखना, यहाँ पर देखो, ऐसे होगा करंट।
एंटाई
बताओ ये कौन सा करंट है? कौन सा करंट है? Induced current. अब देखो ऐसा क्यों होगा, थोड़ा डिटेल में और समझाएँगे भी, सारे लिखवाएँगे भी। अभी देखना ध्यान से। देखो ये करंट देखो ऐसे है। अच्छा देखो यार, यहाँ पर तुम मत चेक करना, इसका जो इस करंट की वजह से यहाँ पर भी मैग्नेटिक फ़ील्ड बन रहा है, लेकिन हमको इसके बीच में रिलेशन किससे बनाना है? ये वाले से। तो इस वाले करंट का मैग्नेटिक फ़ील्ड जो यहाँ बन रहा है उसको देखोगी ना, तो इस करंट का मैग्नेटिक फ़ील्ड यहाँ पर कैसा बन रहा है देखो। तो ऐसे अंगूठा रखी करंट की दिशा में, चार उंगली कर्ल की तो अंदर गया। ये याद है कि नहीं ये rule? Right hand thumb rule, put your fingers in the direction, put your thumb in the direction of current. क्या वो उल्टा है? वो दूसरा रूल है क्या?
फ्लेमिंग
ये फ्लेमिंग्स नहीं है, ये right hand palm rule use किया अभी हम। पाम रूल, पाम रूल बोलते हैं यार, sorry, right hand thumb rule यार, पाम रूल कहाँ से आ गया? थंब रूल, थंब रूल ये बोलता है, कौन सा थंब रूल? मैग्नेटिक फ़ील्ड निकालने वाला। थंब रूल दो होता है ना, अभी इससे पहले कौन सा थंब रूल यूज किए थे? करंट निकालने वाला। चार उंगली को कर्ल करना था करंट की दिशा में, ठीक है। यहाँ पर उल्टा है, यहाँ पर अंगूठा को रखना है करंट की दिशा में और चार उंगली उस तरफ कर्ल करना है जहाँ पर मैग्नेटिक फ़ील्ड चाहिए चाहिए। याद आया है कुछ भी? ठीक। तो ये करंट ऐसे, मैग्नेटिक फ़ील्ड यहाँ देखना है इसके वजह से, इसके वजह से यहाँ पर, तो ऐसे रखोगी तो ऐसे कर्ल करोगी तो इन्वर्ट जा रहा है, मतलब इस जगह पे मैग्नेटिक फ़ील्ड इसका किसका इन्वर्ट है? ये वाले का। तो इसका मैग्नेटिक फ़ील्ड को बी लिख दे हम, आई है करंट तो बी लिख दे रहे हैं, तो ये I dash का मैग्नेटिक फ़ील्ड यहाँ पर क्या बनेगा? बी डैश, है ना। तो I current की वजह से मैग्नेटिक फ़ील्ड अगर हम बी मान रहे हैं तो जो इंड्यूस करंट होगा उसका क्या होगा? बी डैश। अब ये बताओ यार, ये मैग्नेटिक फ़ील्ड का नेचर इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग? चलो यहाँ पर हम लिखते हैं, ये जो करंट है वो कैसा है? ये करंट है इंक्रीजिंग, तो उसके वजह से मैग्नेटिक फ़ील्ड भी कैसा होगा? इंक्रीजिंग। तो फ्लक्स भी कैसा होगा? बोलो फ्लक्स कैसा होगा बताओ। जो इसके वजह से यहाँ पर फ्लक्स बनेगा वो कैसा होगा बताओ? वो भी इंक्रीजिंग होगा, सही बात है, क्योंकि मैग्नेटिक फ़ील्ड जो फ्लक्स के प्रोपोर्शनल। अच्छा अगर फ्लक्स इंक्रीजिंग होगा तो हम इस फ्लक्स को क्या करेंगे? डिक्रीज। उसके लिए इसको हमको क्या करना पड़ेगा यहाँ पर? उसके लिए क्या करना पड़ेगा? दूर नहीं, दूर और पास नहीं, यहीं पर सारा काम हो जाएगा। यहीं पर कैसे होगा देखो बता रहे हैं, ठीक है। दूर और पास का यहाँ पर मामला ही नहीं, देखो यहाँ पर ध्यान, ध्यान दो, ये करंट ऐसे है, करंट ऐसे है, तो हम लोग ये पढ़े हैं कि अंगूठा को रखो करंट की दिशा में और चार उंगली उस तरफ कर करो जिस तरफ क्या चाहिए, मैग्नेटिक फील्ड। तो अंगूठा ऐसे रखी, अंगूठा ऐसे रखी, तो चार उंगली ऐसे कर की ए बाहर आया ये, यहाँ पर देखो ऐसे रखी अंगूठा, यहाँ पर देखना है, यहाँ पर देखना है ना, क्योंकि इसका यहाँ पर बन रहा है तो इसका भी यहीं पर चेक करना है। इसको ऐसे रखी ए ऐसे, तो यानी कि इस वाले करंट की वजह से यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड क्या बन रहा है, डॉट आउटवर्ड। तो अब देखो यार यहाँ पर काम सारा नहीं हो गया, देखो इसका अंदर और इसका बाहर दोनों मिलकर कैंसिल करेगा, मतलब ये बाहर वाला इस अंदर वाले को कैंसिल करेगा और जो है कंजर्वेशन वो सेटिस्फाई हो जाएगा। मतलब ये जितना भी इंक्रीज करेगा ये ऐसा करंट यहाँ पर बनाएगा कि इसका मैग्नेटिक फील्ड कैसा बनाएगा यहाँ पर उल्टा, ताकि इसको क्या कर दे वो डिक्रीज। अच्छा इसका उल्टा सोचना जरा ध्यान से एकदम, अगर ये करंट का, अगर ये करंट का यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड बन रहा है वो डिक्रीजिंग होता तो हम यहाँ पर करंट को कैसे दौड़ाते, क्लॉक, ताकि यहाँ पर क्रॉस आए और दोनों सपोर्ट हो जाए और सपोर्ट होकर उसको बढ़ा दे। नहीं समझ में आया? हम यहाँ पर लिखेंगे सारा चीज़। ये एक क्वेश्चन है, तुमको देखो इसके ऊपर कम से कम दस सवाल करना पड़ेगा तब एकदम चमक जाएगा ये। ये तो एक बता रहे हैं तुमको, और देखो इस एक में कॉन्सेप्ट वही लग रहा है लेकिन थोड़ा नया लग रहा है ना। इसमें देख रही सर दूर और पास कहाँ जा रहा है, क्योंकि सारा काम तो यहीं पर हो जा रहा है, दूर और पास का झमेला ही नहीं। तो अलग अलग तरीके से है, तो हम इसको कम से कम दस सवाल करना पड़ेगा इसके ऊपर, तब जाके ये क्लियर होगा Lenz Law एकदम चमक जाएगा, मतलब एग्जाम में कैसे बनाना है वो। बाकी समझ तो तुम गई हो अच्छे से, वो हमको पता है, लेकिन अच्छा यहाँ पर बैटरी कैसे होगा, कोई बैटरी पूछेगा तो, बैटरी पूछेगा तो कैसे बनाओगे, ऐसे बना लोगे ना बैटरी, ठीक है, ये बैटरा हो जाएगा। बैटरा तब बोलते हैं जब तीन चार बनाते हैं, यहाँ एक ही बनाते हैं, इसलिए बैटरी कहना है इसको। तो यहाँ पर एक बार लिखते हैं, क्वेश्चन लिखिए तुम लोग, क्वेश्चन नहीं लिखी हो तो लिखो लिखो लिखो, फिर हम आगे पूरा डेमोन्स्ट्रेट डेमोन्स्ट्रेशन लिखवाते हैं क्या हुआ यहाँ पर। <laughs> खतरनाक आदमी। चलो तो हम लोग ना यहाँ पर डेमोन्स्ट्रेट करते हैं कि सारा बात क्या था। देखना अभी यहाँ पर तुम ध्यान देना थोड़ा, ये तुमको आया जी समझ में, ये जो लिखे हैं हम यहाँ पर, क्या ये क्लियर है बात, ये जो लिखा हुआ है?
जी सर।
ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर पॉइंट वाइज लिखते हैं। अच्छा हम वन शॉट वीडियो डाले थे मैग्नेटिज्म के ऊपर, देख लियो वाला पूरा वन शॉट देखी हो नहीं देखी हो ना, चेहरा से दिख रहा है, नहीं देखिए। <laughs> पहला पॉइंट यहाँ पर क्या था कि ये जो करंट था, ये वाला करंट कैसा था, इंक्रीजिंग,
का देख के आएँगे। आप क्यों पूछ रहे
ऐसे ही। और ये फिर यहाँ पर जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो क्या होगा, इस, इसके वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड था वो क्या था, बोलो, इंक्रीजिंग।
इंक्रीजिंग।
तो इसके वजह से जो फ्लक्स बनेगा वो भी इंक्रीजिंग।
वो भी इंक्रीजिंग।
तो फ्लक्स अगर इंक्रीजिंग होगा तो उसको हम क्या करना चाहेंगे, डिक्रीज करना चाहेंगे।
डिक्रीज।
तो यानी कि फोर्थ पॉइंट में लिखोगी to decrease, to decrease the flux the current, current कैसा होगा यहां पर, कौन सा करंट बाबू, इंड्यूस करंट। करंट कैसा होगा, should be, should be anti. Anti का मतलब क्या होगा, एंटी का मतलब, अच्छा कभी कभी पूछता है एग्जाम में पोल कौन सा होगा ये बताइए, बोलेगा इस लूप में पोल कौन सा बनेगा, तो बता लोगी। यहाँ पर देखो करंट ऐसे बन रहा है ना, तो ऐसे बन रहेगा तो नॉर्थ पोल, यानी कि तुम क्या लिखोगे, नॉर्थ पोल। तो सब बात समझ गई कि क्लियर है, बताओ क्लियर है ना सारा बात, ठीक है, नॉर्थ पोल।
अब इसका उल्टा सोच सकती हो तुम, इसका उल्टा क्या होगा? ये वाला करंट कैसा होगा बताओ? ये वाला करंट अगर डिक्रीजिंग है तो डिक्रीजिंग रहेगा तो इसका मैग्नेटिक फ़ील्ड भी कैसा होगा? डिक्रीजिंग। तो हम उसको सपोर्ट करते हुए यहाँ पर करंट कैसा दौड़ाएँगे? क्लॉकवाइज। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, तो ये तुम लोग लिख ली होगी, वो लिख लेना, फिर हम उल्टा भी उसका बना ही देते हैं एक बार, और ये उल्टा वाला भी कॉपी में लिख के जाना, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हम इसका उल्टा लिख रहे हैं, उल्टा ले रहे हैं, यानी कि यहाँ पर ये करंट को हम मान ले रहे हैं डिक्रीजिंग। अब तो करंट को अगर हम डिक्रीजिंग मान ले तो इसका मैग्नेटिक फ़ील्ड भी बेचारा क्या करेगा? डिक्रीज। तो हम तो डिक्रीज होने नहीं देंगे, बोलेंगे अरे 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 भाई साहब, टू टू टेस्ला से वन टेस्ला कैसे हो सकता है? हम तुमको सपोर्ट कर देंगे और हम ऐसा मैग्नेटिक फ़ील्ड बनाएँगे कि वो वन टेस्ला उसमें ऐड करेगा कि और घटा देगा उसमें one tesla, one tesla add करेगा, उसको वापस टू टेस्ला कर देगा। तो यानी कि यहाँ पर जो I dash होगा इस केस में, अब अब अगर बनाया जाए तो ऐसे हो जाएगा I dash, और यहाँ पर भी ऐसे हो जाएगा। ओ माई गॉड, बैटरी भी चेंज करना पड़ेगा। बैटरी चेंज, बैटरी चेंज हो गया। तो यहाँ पर इसके वजह से कैसा बना देखते जरा, देखो यहाँ पर ठीक से देखो, साफ साफ क्रॉस जा रहा है अंदर, और भाई इसका तो क्रॉस है ही, ठीक है। अच्छा सुनो एक और चीज़, सवाल में एक और ट्विस्ट भी दे सकता है। क्या ट्विस्ट दे सकता है? देखो ऐसा भी हो सकता है कि सवाल में तुम्हारा ये करंट को नीचे बना दे, तो इसको अगर नीचे बना देगा तो इसका मैग्नेटिक फ़ील्ड आउटवर्ड जाएगा। देखो ऐसे कर कर तो यहाँ पर तुमको क्या बनाना पड़ेगा? आउटवर्ड। सपोर्ट करना है तो अपोज कर, सपोर्ट करना है बोलते सॉरी यार, अगर उसको इंक्रीज करना है तो अगर उसका डॉट है तो तुमको भी क्या बनाना पड़ेगा? डॉट, ठीक है। अगर उसका डॉट है तो तुमको भी क्या बनाना पड़ेगा? डॉट, ताकि उसको सपोर्ट कर पाओ। और अगर उसको घटाना है तो उसका क्रॉस है तो तुमको लेना पड़ेगा डॉट, समझ गई? तो यानी कि मैग्नेटिक फ़ील्ड को भी सेट करके हम लोग ये बता सकते हैं कि हम उसको इंक्रीज करना चाहते हैं या फिर डिक्रीज।
डिक्रीज।
चलो ठीक है, thank you, bye bye. अब नेक्स्ट क्लास में और क्वेश्चंस करेंगे इसको मैं मिला के, फराडे, फराडे भी खैर मिल गया यहाँ पर। क्या फराडेज लॉ यहाँ हट गया? नहीं नहीं मिल गया। तो ये जैसे ये जो फॉर्मूला लिखवाए थे ई बराबर डी फाई डी टी, इससे भी बहुत सारा सवाल आता है, और इसके ऊपर बोले कम से कम दस सवाल करोगी तब क्लियर होगा एकदम ये, ठीक है।
सवाल भेज दीजिएगा।
हाँ भेज देंगे आज हम, ठीक है, thank you, bye bye.